Yes people, good morning, good afternoon, good evening to all of you. कैसे हैं सब लोग? होप सो आप सब लोग बहुत बढ़िया रहेंगे। मैं बता दूं मैं भी बहुत अच्छा हूं। तो जितने भी सीएमए फाइनल के स्टूडेंट हैं उनके एग्जाम है अभी जुलाई 2023 में, और उन्होंने बोला कि सर एक बात बताइए, हम बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं, 45% स्टूडेंट इंडिया के ऐसे रहेंगे, 40 टू 45% स्टूडेंट जो न्यू Syllabus में एग्जाम दे रहे हैं, जो कि 2022 वाला Syllabus है। तो सर 2022 के Syllabus में हमारा पेपर डायरेक्ट टैक्स का कैसे आएगा, जो पेपर नंबर 15 है वो पेपर नंबर 15 कैसे रहेगा, क्या रहेगा? तो उसके लिए आपकी जो इंस्टीट्यूट है, हमारी जो इंस्टीट्यूट है सीएमए इंस्टीट्यूट, उन्होंने क्या किया है, यहाँ पे मॉडल क्वेश्चन पेपर दे रखे हैं और उसके सजेस्टेड आंसर दे रखे हैं, जिससे आपको समझ में आ पाए कि आपका एग्जाम कैसे होने वाला है, कितने क्वेश्चंस आने वाले हैं, कितने कंपलसरी रहेंगे, कितने आपके जो है वो ऑप्शनल रहेंगे। तो ये पेपर में मैं आने वाले 1 आवर के बीच में मैं डिस्कशन करने वाला हूं। वो तो एक तो Syllabus 2022 से रिलेटेड क्वेश्चन और एक तुम्हारा Syllabus 2016 वाला जो है Syllabus, उसका भी जो मॉक टेस्ट पेपर आया है, मॉडल टेस्ट पेपर आया है, वो भी हम इसी वाले लेक्चर में डिस्कस करेंगे कि आपको कैसे अटेम्प्ट करना है, क्या करना है, कौन-कौन से टॉपिक को ज्यादा तवज्जो देनी है, वो मैं आपको बताऊंगा। तो हम क्या करेंगे, जब ये तीन पेपर को देखेंगे ना, तो हमको एटलीस्ट हमारे दिमाग में ये चीजें बैठ जाएगी कि कौन-कौन से टॉपिक्स को ज्यादा देखना है। क्या सर हमको कैपिटल गेन पीजीबीपी को पढ़ना है या नहीं, क्योंकि आप अगर Syllabus में देखोगे सीएमए Syllabus में स्पेसिफिकली कैपिटल गेन पीजीबीपी नहीं है, बट जब आप क्वेश्चन देखते हो तो जब मैट का क्वेश्चन आया उसमें उन्होंने बोला कि मैट भी निकालो, नॉर्मल टैक्स भी निकालो, तो जब अगर पीजीबीपी आता ही नहीं तो आप नॉर्मल टैक्स निकाल ही नहीं पाओगे, नॉर्मल पीजीबीपी का इनकम निकाल नहीं पाओगे। तो हर चीजें है वो आपके Syllabus में है, लेकिन आपको ये जो मॉडल टेस्ट पेपर है ना, उससे आपको ये चीजें समझ में आएगी कि आपको प्रायोरिटी कौन से टॉपिक्स को देनी है, प्रायोरिटी जो है वो प्रायोरिटी बेसिस पे आपको कौन से टॉपिक्स करने हैं वो आपको यहां से समझ में आएगा। तो चलिए, ये आपका 100 मार्क का पेपर रहेगा और 3 घंटे का टाइम मिलेगा आपको करने के लिए। आपसे बोला क्या है, the figures in the margin on the right side indicate the full marks जो है वो आपको दे रखे हैं। Wherever consider necessary, suitable assumption may be made and clearly indicate in the answer. जहां आपको लगता है आप assumption ले सकते हैं, बट assumption को आपको लिखना पड़ेगा, और जहां पे necessary है, जहां लगता है, ऐसे फालतू की assumption नहीं लेने की, ठीक है। जैसे मान लो एक क्वेश्चन आया और उसमें बोला है कि ग्रेचुइटी कैलकुलेट, ग्रेचुइटी का एग्जेम्पशन कैलकुलेट करो या टैक्सेबल ग्रेचुइटी कैलकुलेट करो, और पूरा डेटा दे रखा है। अब वहां पे बच्चा अजम्पशन ले लेगा, we assume that employee is a government employee, so total gratuity is exempt. ऐसा नहीं, हमेशा ऐसी अजम्पशन लेनी है जहां पे कैलकुलेशन हो करके, ठीक है। चलिए, आपको बोल रखा है क्वेश्चन नंबर 1 जो है and question number 8 are compulsory question and answer any 4 question from the 2 3 4 5 6 7। तो कुल मिला के मैं आपको बताऊं, यहां पे आपके पास में 6 क्वेश्चन है, 6 में से आपको कोई भी 4 क्वेश्चन है वो आपको अटेंड करने हैं। And question number 1 and question number 8 जो है ये आपका कंपलसरी क्वेश्चन है, आपको करना ही करना है। तो क्वेश्चन नंबर 1 अगर आपने छोड़ा तो मार्क्स चले जाएंगे, क्वेश्चन नंबर 8 है वो भी ऐसा है, ये दोनों कंपलसरी क्वेश्चन है। बाकी जो आपके पास टोटल 6 क्वेश्चन है 2 से लेके और 7 तक, उसमें से आपको एनी 4 क्वेश्चन है वो आपको अटेंड करने हैं।
अब आप बोलोगे क्वेश्चन नंबर वन क्या रहेगा, तो क्वेश्चन नंबर वन है वो आपको एमसीक्यू से रहेगा, जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस रहते हैं उससे रहेगा, लेकिन इसमें आपको रीजन भी देना रहेगा। यहाँ पे ऐसा नहीं है कि एमसीक्यू में आपको सिर्फ आता है तो आपने जब टिक मार दिया आ गए, ऐसा नहीं, उसका एक मार्क रहेगा, एक मार्क आपको रीजन भी देना पड़ेगा, आपको जस्टिफिकेशन भी देना पड़ेगा कि आप ये आंसर जो एक टिक कर रहे हो वो क्यों ए टिक कर रहे हो, उसका आपको जस्टिफिकेशन दो तीन लाइन लिखनी भी पड़ेगी, उसके लिए आपको एक एक्स्ट्रा मार्क्स और मिलेगा यहाँ पे। तो यहाँ पे टोटल आपके पास में 12 एमसीक्यूज रहेंगे, मल्टीप्लाई बाय 2 मार्क्स ईच, इसका मतलब 24 मार्क्स आपको यहां से मिल जाएंगे। और 24 मार्क्स है वो आपको एमसीक्यू से ही मिल जाएंगे, उसके रीजनिंग से मिल जाएंगे। और मैं बता दूं, अगर आपने थोड़ी ढंग से प्रिपरेशन की है ना, तो ये 24 में से 20 कहीं नहीं है, 20 मार्क्स आपको मिल ही जाएंगे, कहीं नहीं जाएंगे। इजी इजी से एमसीक्यूज आते हैं, आप इजीली इसको सॉल्व कर सकते हैं। तो 24 मार्क्स है वो आपको यहां से मिलेंगे। उसके बाद question number 8 is compulsory. Question number 8 जो रहेगा ना, वो क्वेश्चन आपका 16 मार्क का रहेगा। 16 मार्क पे पूरा जो क्वेश्चन है वो एक ही क्वेश्चन नहीं रहेगा, दो पार्ट रहेगा, जिसमें इसमें 8 8 मार्क्स के दो क्वेश्चन है। तो ये देखिए आपका क्वेश्चन नंबर जो 8 है, ये आपका सेक्शन सी वाला, ये आपका कंपलसरी क्वेश्चन है, 16 मार्क का है, 8 मार्क्स 8 मार्क्स 8 मार्क्स वाला ऊपर है वो डी टी डबल ए से रिलेटेड क्वेश्चन है, और 8 मार्क का यहाँ पे जो क्वेश्चन है ये मैट का क्वेश्चन है, जो minimum alternate tax as well as the normal जो इनकम निकालना है, नॉर्मल टैक्स निकालना है, ये उसका क्वेश्चन है, और ये तुम्हारा डी टी डबल ए का क्वेश्चन है 8 8 मार्क्स का। तो 16 मार्क का आपका कंपलसरी क्वेश्चन हो गए। तो एक बात बताइए, तो यहां पे 16 और 24 की टोटल आपकी होती है 40 मार्क्स, 40 मार्क्स तो आपको यहां से मिल जाएंगे। अब बाकी जो है वो आपका 60 मार्क्स का पेपर कहां से रहेगा, तो ये जो टोटल 6 क्वेश्चन है उसमें से आपको 4 क्वेश्चन अटेंड करने हैं। तो आप समझ सकते हैं कि 4 क्वेश्चन अटेंड करने हैं तो 15 मार्क का ईच क्वेश्चन रहेगा, और 15 मल्टीप्लाई बाय 4 तो टोटल 60 मार्क का पेपर है वो आपको यहां से मिलेगा करके, ठीक है। तो टोटल ऐसे मिला के आपके पास में 100 मार्क का पेपर रहता है, 100 मार्क का पेपर आपको अटेंड करना है। अब यहाँ पे एक चीज समझना, आप बोलोगे सर हमको तो सब क्वेश्चन आते तो क्या हम सब कर सकते हैं यहाँ से 6 के 6 कर ले? आंसर is no. क्या इसमें से बेस्ट 4 सेलेक्ट होता है? आंसर is no, ऐसा नहीं होता है। जो फर्स्ट 4 होता है वही सेलेक्ट होता है, एग्जामिनर फर्स्ट 4 है वो सेलेक्ट करता है। तो आपको ऐसा नहीं करना है कि सभी क्वेश्चन करके आना है, नहीं, 4 क्वेश्चन इसमें से ढंग से करिए और उसके बाद 2 क्वेश्चन ये वाले हैं वो आपको करने हैं। 100 मार्क का पेपर है। यहाँ पे आपके पास ऑप्शन टोटल कितना मिला, 30 मार्क्स का ऑप्शन मिला, हो सकता है कुछ इंटरनल ऑप्शन और मिले करके, ठीक है। तो कुल मिला के आपके पास में 130 मार्क्स का पेपर आता है, उसमें से आपको स्कोर कितना करना है, 70। 70 का आपका टारगेट होना चाहिए। Your target should be the 70 के 70 हमको स्कोर करना है, that should be your target. चलिए अपन एक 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 स्टार्ट करते हैं, एमसीक्यू सेक्शन ए स्टार्ट करते हैं। और सेक्शन ए क्या बोलता है, choose the correct alternative, provide the justification of your answer also. 1 mark is allotted for the correct choice and 1 mark for the justification के लिए आपको 1 मार्क और मिलेगा, तो 2 मार्क का एक एमसीक्यू है। सबसे पहला पॉइंट क्या बोलता है, When an assessee fails to furnish any information relating to the specified domestic transaction, the quantum of penalty as a percentage of value of the transaction would be. Please provide the brief justification. आपको अगर याद रहेगा तो हमने ट्रांसफर प्राइसिंग से रिलेटेड ये क्वेश्चन है। ट्रांसफर प्राइसिंग में हमने ये पढ़ा है कि अगर आपका कोई इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन है या फिर स्पेसिफाइड डोमेस्टिक ट्रांजैक्शन है तो उसका आपको डिटेल देना पड़ता है। अगर मान लो आपने वो डिटेल नहीं दिया तो उस पर्टिकुलर केस में अगर आपको याद रहेगा तो एक सेक्शन हुआ करती है 271 डबल ए I think, तो 271 डबल ए करके सेक्शन होती है, 271 डबल ए होती है ना, एक बार मैं भी चेक कर लेता हूं, या 271 डबल ए करके सेक्शन होती है। 271 डबल ए जो सेक्शन है वो सेक्शन क्या बोलती है कि आपको पेनल्टी लगेगा 2% of the transaction value, 2% of the transaction value का आपको पेनल्टी लगेगा। तो यहाँ 2% ऑफ द ट्रांजैक्शन वैल्यू है उतने का आपको पेनल्टी लग जाएगा अगर मान लो आपने कोई इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन या स्पेसिफाइड डोमेस्टिक ट्रांजैक्शन है वो आपने नहीं बताया तो करके। उसके साथ साथ में अगर आप इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन नहीं बताते हो, स्पेसिफाइड डोमेस्टिक ट्रांजैक्शन नहीं बताते हो, तो ये मिस रिपोर्टिंग ऑफ इनकम और माना जाता है, अंडर रिपोर्टिंग ऑफ इनकम माना जाता है, उसमें मिस रिपोर्टिंग ऑफ इनकम में आ सकता है और वहां पे बेटा वो 200% का पेनल्टी और लग सकता है सेक्शन 270 ए में करके, ठीक है। चलिए, तो यहां पे आपका right answer is a 2%। उसके बाद दूसरा क्या बोला हुआ है, दूसरा भी ट्रांसफर प्राइसिंग से है। तो आप देखते जाना एमसीक्यू कौन से टॉपिक से कितने आ रहे हैं, तो जिससे आपको ये पता चलेगा कि आपको प्रायोरिटी कौन-कौन से टॉपिक्स पे ध्यान देना है। तो मैं आपको साथ-साथ में बताते जाऊंगा कि एमसीक्यूज में देखिए पहला जो है वो ट्रांसफर प्राइसिंग से है। देखो ट्रांसफर प्राइसिंग तो मोस्ट इंपोर्टेंट टॉपिक है आपके लिए, सीएमए वालों के लिए। दूसरा, information and document required to maintain under section 92 D. 92 D का मतलब डॉक्यूमेंटेशन की बात करता है ट्रांसफर प्राइसिंग में। Shall be kept और maintain for the period of 8 years. You know that, ये तो आपको यहीं से पता चल जाएगा कि 8 इयर्स तक आपको जो है वो अपने डॉक्यूमेंटेशन वगैरह है वो मेंटेन करने पड़ते हैं, 8 साल तक आपको करने पड़ेंगे। तो ये भी तुम्हारा ट्रांसफर प्राइसिंग से क्वेश्चन है। उसके बाद में तीसरा question, advance pricing agreement shall be valid for the such period not exceeding the 5 consecutive previous year. एक बात बताइए, एडवांस प्राइसिंग अग्रीमेंट है वो मैक्सिमम कितने साल के लिए होता है? 5 प्रीवियस ईयर के लिए हो सकता है, और उसमें आपको पता है रोल बैक वाले ईयर और आ सकते हैं 4 साल, तो ऐसे तो मिला के 9 ईयर्स के लिए हो सकता है, but normally APPA is for the 5 year. उसमें रोल बैक वाले आपको इंक्लूड करने हैं नहीं करने वो ऑप्शनल होता है करके, ठीक है, बट 5 ईयर्स के लिए मैक्सिमम हो सकता है। तो ये क्वेश्चन देखोगे तो ये भी आपका ट्रांसफर प्राइसिंग से क्वेश्चन आ गया। तो ट्रांसफर प्राइसिंग इस पेपर में देखो पहले 3 एमसीक्यू ट्रांसफर प्राइसिंग से, उसके बाद नेक्स्ट आता है as per section When any specified domestic transaction is carried out between the associate enterprise, the transaction should be carried out at arm length. एक बात बताइए, ऐसी कौन सी सेक्शन बोलती है कि अगर कोई ट्रांजैक्शन है वो स्पेसिफाइड, लाइक, डोमेस्टिक ट्रांजैक्शन है वो अगर एसोसिएट एंटरप्राइज के बीच में तो उसको आर्म लेंथ पे लाना पड़ेगा। ऐसी कौन सी सेक्शन बोलती है? एक बात बताओ, सेक्शन 90 तो डीटी डबल ए टॉपिक की सेक्शन है, जो तो डबल टैक्सेशन अवॉइडेंस अग्रीमेंट की बात करती है। 91 भी उसी की बात करती है, 90 ए भी डीटी डबल ए टॉपिक की बात है। ये 92 वाली सेक्शन बोलती है जो ट्रांसफर प्राइसिंग की सेक्शन है। और सेक्शन 92 ये बोलती है कि अगर आप कोई भी ट्रांजैक्शन करते हो बिटवीन एसोसिएट एंटरप्राइज, या तो इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन या स्पेसिफाइड डोमेस्टिक ट्रांजैक्शन, तो उसको आपको आर्म लेंथ प्राइस पे लेके आना पड़ेगा। ऐसी सेक्शन 92 बोलती है। ये सबसे पहली सेक्शन हम पढ़ते हैं जब भी ट्रांसफर प्राइसिंग चालू करते हैं। तो आप देखेंगे ये भी तुम्हारे ट्रांसफर प्राइसिंग से एमसीक्यू है। उसके बाद में नेक्स्ट पार्ट पे चलते हैं। In the year of restructuring depreciation shall be provided a brief justification also. एक बात बताओ, रीस्ट्रक्चरिंग का मतलब होता है demerger, amalgamation, that is called re, restructuring. Restructuring के केस में अगर आपको थोड़ा बहुत याद रहे तो पीजीबीपी टॉपिक में मैंने आपको बताया था, मैंने आपको पीजीबीपी टॉपिक में जब मैं आपको सेक्शन 32 पढ़ा रहा था ना, उसमें मैंने आपको बताया था कि अगर कोई भी अमलगमेशन, डीमर्जर या सक्सेशन होता है तो उस ईयर का डेप्रीशिएशन क्या होता है, पहले आप ऐसे कैलकुलेट करो जैसे अमलगमेशन, डीमर्जर, सक्सेशन हुआ ही नहीं है, और उसके बाद जो भी डेप्रीशिएशन रहेगा that should be bifurcated between the predecessor and successor in the ratio of number of days asset used by them. In the ratio of number of days asset used by them, उसमें आपको अपोर्शनेट करना पड़ेगा, उसमें आपको बांटना पड़ेगा। तो देखिए क्या लिखा हुआ है, B will be the right answer पांचवे का। तो बी बोलता है apportionate between the successor and predecessor in the basis of number of days asset used by them, उस रेशियो में इसको बांट देते हैं। तो ये क्वेश्चन आपका रीस्ट्रक्चरिंग से है। आपके मॉड्यूल में रीस्ट्रक्चरिंग करके एक अलग ही टॉपिक बनाया हुआ है जिसमें स्लम सेल आ जाता है करके अपन कैपिटल गेन के साथ पढ़ते हैं, उसमें अमलगमेशन डीमर्जर आ जाता है जो अपन अलग-अलग जगह पढ़े हैं अमलगमेशन डीमर्जर, तो वो ही रीस्ट्रक्चरिंग टॉपिक है। तो आप इसको बोल सकते हो ये तो मैंने आपको पीजीबीपी में पढ़ा रखा है, ये वाला कॉन्सेप्ट मैंने आपको पीजीबीपी में करा रखा है, तो मैं यहाँ पे लिख लूंगा ये पीजीबीपी से एमसीक्यू है। उसके बाद A is using motor car for his personal purpose but charges the business expenditure. This is the case of, एक बात बताइए, अगर जो ए बंदा है वो क्या कर रहा है कि अपना जो मोटर व्हीकल है वो पर्सनल पर्पस के लिए यूज कर रहा है, लेकिन उसका खर्चा बिजनेस में डाल रहा है, ये क्या है? क्या टैक्स प्लानिंग है? आंसर is no, planning नहीं है। प्लानिंग तो वो होती है जिसमें लॉ मेकर्स बोलते हैं, जैसे एटीसी ले लीजिए, आप एटीडी ले लीजिए, that is called tax planning. यहां पे क्या ये टैक्स मैनेजमेंट है? टैक्स मैनेजमेंट किसको बोलते हैं कि जब भैया आप टीडीएस टाइम पे जमा कराते हो, अपना रिटर्न टाइम पे फाइल करते हो, वो टैक्स मैनेजमेंट है। क्या ये टैक्स अवॉइडेंस है? टैक्स अवॉइडेंस क्या होता है? लॉ को यूज करते हुए, मींस लॉ के लूपहोल को यूज करना। क्या यहाँ पे कोई लूपहोल यूज कर रहे हो? आंसर is no, आप तो गलती कर रहे हो। It is called your tax evasion. यहाँ पे आप टैक्स की चोरी कर रहे हो। क्या कर रहे हो? टैक्स इवेजन कर रहे हो, आप टैक्स की चोरी कर रहे हो, मींस आप अपना पर्सनल खर्चा बिजनेस में डाल रहे हो। This is called your tax evasion, ये तुम्हारा टैक्स इवेजन माना जाता है। तो आप बोलोगे ये वाला कौन से, अ, टॉपिक से आया है? तो ये मैंने आपको पता है गार करके जो टॉपिक दे रखा है आपके कॉम्पैक्ट में, ये गार वाले टॉपिक से ये वाला क्वेश्चन है। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे क्या दे रखा है?
During the course of survey, survey में in the premises of the Jagan and Company on 10th January 2023, stock of the goods purchased for 10 lakh were found to be not recorded in books of accounts. आपने books of accounts में स्टॉक रिकॉर्ड ही नहीं किया है और उनको मिल गया वहां पे करके, ठीक है। The firm has brought forward losses of the 5 lakh rupees and incurred business loss of 2 lakh for the current year. Without considering the unaccounted stock, the tax liability of the firm including that unaccounted purchase would be surcharge and assessment tax कितना आएगा? एक बात बताइए, अगर आपकी कोई भी अनअकाउंटेड कैश मिल जाता है, अनअकाउंटेड असेट मिल जाती है जिसको आपने बुक्स ऑफ अकाउंट्स में रिकॉर्ड नहीं किया है और आप एक्सप्लेनेशन नहीं दे पा रहे हो या आपका एक्सप्लेनेशन सेटिस्फैक्ट्री नहीं है, सर ये कहां पे बड़ा बता, पढ़ाया था आपको अगर याद रहेगा तो मैंने एक सेक्शन पढ़ाई थी 68, 69, 69A, 69B, 69C और 69C में आपका जो होता था जैसे अन अकाउंट, अनएक्सप्लेन एक्सपेंडिचर होता था। तो एक बात बताओ, इन जब जो सेक्शन थी एक 69D और थी, इन सेक्शंस के केस में क्या होता है कि ये आपकी जो इनकम है ना वो डीम्ड इनकम मानी जाती है और उस पर टैक्स रेट क्या लगता है, जैसा कि आपको पता है 60% का टैक्स रेट लगता है, उस पर 25% सरचार्ज लगता है एंड उस पर 4% हेल्थ एंड एजुकेशन सेस लगता है, तो 78% की आपकी इफेक्टिव टैक्स लगता है। इफेक्टिव टैक्स है वो 78% लगता है। और एक और चीज समझना, ये जो इनकम बनती है ना इन सेक्शन में, इनके सामने आप कोई भी लॉसेज वगैरह सेट ऑफ नहीं कर सकते, ना तो आप पुराने कोई लॉसेज सेट ऑफ कर सकते हो और ना ही लाइक वो लाइक इसके सामने कोई भी डिडक्शन वगैरह कुछ भी नहीं ले सकते। ये सीधा तुम्हारा इनकम बन जाता है 115 BBE करके शायद सेक्शन है करके, ठीक है, मैं सही बोल रहा हूँ या नहीं मुझे एक बार चेक करना पड़ेगा वो सेक्शन नंबर कौन सी है, बट उस सेक्शन में ये टैक्सेबल हो जाता है। अब एक बात बताओ, यहाँ 78% टैक्स लगेगा तो सीधी सी बात है 10 लाख रुपीस है उस पर टैक्स लगेगा 78% की रेट से, तो आपका जो सातवां क्वेश्चन है उसका आंसर है वो seven lakh eighty thousand rupees हो जाएगा। ये कौन से टॉपिक से क्वेश्चन है? ये पहला वाला टॉपिक है जो टैक्स रेट, अगर आप कॉम्पैक्ट में देखेंगे तो टैक्स रेट वाला टॉपिक है, उसी में मैंने ये चीज बता रखी है। तो जो टैक्स रेट वाला टॉपिक है उसी में मैंने ये चीज आपको बता रखी है। चलिए उसके बाद क्वेश्चन नंबर 8 पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 8 बोलता है that is Tripti Charitable Trust registered under section 12AB paid rent of premises at a 30,000 per month by cash, cash में rent pay किया, and it also did not deduct the tax on salary paid to its manager amounting nine lakh eighty thousand for the previous year 22-23. The total income of assessee would be increased by because of the above that transaction. Please provide the brief justification. ये तुम्हारा जो है वो ट्रस्ट टॉपिक से है करके, ठीक है, ट्रस्ट टॉपिक है वो ट्रस्ट टॉपिक से ये क्वेश्चन है। अब एक बात बताओ, अगर आपको ट्रस्ट टॉपिक याद रहेगा तो मैंने आपको बताया था ट्रस्ट टॉपिक में जो सेक्शन होती है ना 40A subsection 3 as well as 40A subsection 3A and एक सेक्शन होती है 40 clause A sub clause 1A, ये जो चीजें हैं ना, ये जो है ये सेक्शन एज इट इज आपके ट्रस्ट टॉपिक में भी लग जाती है, ट्रस्ट टॉपिक में भी लग जाती है। इसका मतलब ये हुआ कि जब 40 ए सबसेक्शन 3 अगर आप कैश में 10,000 से ज्यादा किसी को पेमेंट करते हो तो उस पर्टिकुलर केस में वो डिसअलाउड हो जाता है। And 40 clause number A sub clause one A क्या बोलता है कि अगर आप किसी रेजिडेंट पर्सन को पेमेंट करते हो और उसका टीडीएस नहीं काटा या टीडीएस काट के गवर्नमेंट को जमा नहीं कराया तो 30% खर्चा डिसअलाउड हो जाता है। तो मुझे एक बात बताओ, यहाँ 10,000 से ज्यादा का रेंट आपने कैश में पे किया है तो ये तो पूरा डिसअलाउड हो जाएगा, तो पूरा डिसअलाउड हो जाएगा। इसका मतलब 30,000 multiply by 12 it's comes to the three lakh sixty thousand है, ये आपका डिसअलाउड हो जाएगा। और उसके बाद नाइन लाख एटी थाउजेंड है, इस नाइन लाख एटी थाउजेंड का थर्टी परसेंट है वो आपका डिसअलाउड होगा, that is two lakh and ninety four thousand. And two lakh ninety four thousand तो आपके पास में टोटल आ जाएगा three lakh sixty thousand plus two lakh ninety four thousand, six lakh fifty four thousand है, इतना आपका डिसअलाउड हो जाएगा। तो B will be the right answer of the question number eight. Eight का जो बी है वो आपका राइट आंसर आ जाएगा। उसके बाद में चलिए, तो ये ट्रस्ट टॉपिक से क्वेश्चन था। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर 9 पे जाते हैं। Royalty of the 10 lakh received by foreign company from the Indian concern in pursuance of the agreement approved by the central government in the previous year 22-23, what will be the tax liability of the company? एक बात समझिए, फॉरेन कंपनी या नॉन रेजिडेंट को कोई भी रॉयल्टी मिलती है तो वो रॉयल्टी कौन सी सेक्शन में टैक्सेबल होती है? 115 ए में टैक्सेबल होती है। और 115 ए बोलती है कि अगर मान लो उसका इंडिया में पीई नहीं है, जब कुछ नहीं दे रखा तो ये माना जाएगा इंडिया में पीई नहीं है, तो वो रॉयल्टी है वो टैक्सेबल होती है एट the rate 10% की रेट से, 10% की रेट से वो टैक्सेबल हो जाएगी। और प्लस ऑब्वियसली जब कुछ नहीं बोला हुआ है तो health and education cess add करोगे, और अगर वो इनकम है वो आपकी 1 करोड़ से ज्यादा है फॉरेन कंपनी का तो 2% की रेट से सरचार्ज भी ऐड होगा। तो यहाँ पे 10 लाख पे अगर आप 10% की रेट से टैक्स लगाएँगे तो 10 लाख पे 10% की रेट और प्लस आप क्या करेंगे 4% की रेट से उसमें health and education cess add करेंगे, तो यहाँ पे 9 का जो आंसर रहेगा that will be the B, one lakh four thousand will be the right answer. ये आपका कौन सी टॉपिक से क्वेश्चन है, तो यहाँ पे मैं बता दूँ ये आपका एनआर टैक्सेशन से है। तो जो इंटरनेशनल टैक्सेशन वाला जो बुक है उसमें एनआर टैक्सेशन से आपका ये वाला क्वेश्चन है। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, next point, Hari Vallabh Private Limited has spent a sum of 10 lakh towards the meeting its corporate social responsibility expenditure under Companies Act 2013. The amount of deduction available while computing the business income. एक बात बताइए, ये क्वेश्चन आपका पीजीबीपी से है और पीजीबीपी में मैंने आपको बताया था कि अगर सीएसआर का खर्चा करते हो तो उसका कोई भी डिडक्शन नहीं मिलता, आपको सीएसआर का खर्चा है वो बिजनेस एक्सपेंडिचर नहीं माना जाएगा, यहाँ पे आपको कुछ भी डिडक्शन नहीं मिलेगा। तो 10th का आंसर है वो आपका निल रहेगा, कोई भी डिडक्शन नहीं मिलेगा। उसके बाद में अगर अपन आगे चलते हैं पॉइंट नंबर 11 पे, 11 क्या बोलता है? When an Indian company pays 5 lakh to the foreign company for the online advertisement of its product, it has to be deduct. अब एक बात समझना, यहाँ पे क्वेश्चन थोड़ा अधूरा सा लगता है। क्यों अधूरा सा लगता है? क्योंकि एक बात बताओ, पहली चीज तो ये वो फॉरेन कंपनी का इंडिया में पीई नहीं होना चाहिए तो ही इक्वलाइजेशन लेवी लगता है। अब फॉरेन कंपनी का इंडिया में पीई है नहीं है उसके बारे में कुछ भी नहीं दे रखा इन्होंने।
इन्होंने कुछ भी नहीं दे रखा है, यहाँ पे इनको देना चाहिए था कि इंडियन कंपनी 5 लाख का पेमेंट कर रही है foreign company and foreign company is not having a PE in India. तो उस पर्टिकुलर केस में जो ऑनलाइन एडवर्टाइजमेंट के लिए जो पैसा देंगे ना, उस पे जो टीडीएस तो कटेगा नहीं। देखो भाई सिंपल सी बात है, अगर यहाँ पे टीडीएस कटता तो नॉर्मल रेट से कटता करके 194 सी तो नहीं आएगा यहाँ पे। बट एक बात बताइए, यहाँ पे इक्वलाइजेशन लेवी लगेगा अगर उसका पीई नहीं है, और इक्वलाइजेशन लेवी कौन सी रेट से लगेगा, 6% की रेट से लगेगा। तो ये वाला क्वेश्चन आपका इक्वलाइजेशन लेवी टॉपिक से है, तो इक्वलाइजेशन लेवी आपके नॉन रेजिडेंट टैक्सेशन में है, वहाँ से ये वाला क्वेश्चन है। उसके बाद में last question, Venus Traders is engaged in the turmeric trade with a turnover exceeding 1000 lakh, dispatch its goods through the Indian Railway. Indian Railway के थ्रू उन्होंने गुड्स अपना डिस्पैच किया है। The amount of freight payable as on 31st March 2023 is one lakh forty thousand का उनका फ्रेट पेबल था। It want to claim the freight as an expenditure to satisfy such claim, it has to pay the freight to Indian Railway. Indian Railway को फ्रेट कौन सी डेट तक उनको पे करना पड़ेगा? अब एक बात बताओ, बहुत सारे लोग बोलते हैं मुझे कॉल करके कि हम तो सर सीएमए वाले हैं, क्या हमको पीजीबीपी पढ़ना पड़ेगा क्या? आंसर is yes, आपको पीजीबीपी पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि आप देखिए ये तीसरा क्वेश्चन है जो पीजीबीपी से है, ये जो है ये तीसरा क्वेश्चन है एमसीक्यू का जो पीजीबीपी से है। ये क्वेश्चन एक पीजीबीपी से रहा, उसके ऊपर ये वाला आपका सीएसआर वाला ये पीजीबीपी से रहा, उसके बाद एक और मैंने जो डेप्रीशिएशन वाला बताया था ये आपका पीजीबीपी से रहा। तो एक बात बताइए, ये तीसरा क्वेश्चन है जो आपका पीजीबीपी से है। तो एक बात बताइए, पीजीबीपी में आपको याद रहेगा एक सेक्शन मैंने बताई थी 43 बी करके, और 43 बी क्या बोलती है कि अगर आप वो पाँच पेमेंट करते हो, पाँच छह कौन कौन से पेमेंट थे याद है आपको? एक तो वही तुम्हारा टैक्स ड्यूटी और सेस, दूसरा अगर आपने लोन लिया है शेड्यूल बैंक से, पीएफआई से, एसएफसी से या फिर आपका एनबीएफसी वगैरह से, और तो उसका इंटरेस्ट है। उसके बाद में एक और जो वहाँ पे पॉइंट था जिसमें आप एम्प्लॉय को बोनस एंड कमीशन देते हो, एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन एसपीएफ, आरपीएफ, एजीएफ, एएसएफ या किसी भी फंड में। और एक पॉइंट उसमें यह था कि अगर मान लो आप रेलवे का कोई असेट यूज करते हो उसका पेमेंट है, तो आपको खर्चा तभी अलाउ होगा जब आपने up to the due date of return filing उसका एक्चुअल में पेमेंट कर दिया हो। तो यहाँ पे एक्चुअल में पेमेंट है वो before the due date of return filing करना पड़ेगा तो ही उसका डिडक्शन मिलेगा। तो here guys A will be the right answer, A जो है वो आपका राइट आंसर यहाँ पे रहेगा। तो ये रहे आपके एमसीक्यूज। एक बात बताओ, 12 एमसीक्यूज हमने डिस्कस किए, मेरे को तो इसमें से एक भी एमसीक्यू डिफिकल्ट नहीं लगा मेरे को। एज वेल एज जब आप सीएमए फाइनल में रहोगे तो आपने अगर एग्जॉस्टिव स्टडी किया है तो आपको इसमें से एक भी एमसीक्यू ऐसा नहीं लगा होगा जहाँ आपको लगा होगा कि नहीं यार बड़ा डिफिकल्ट है, वैसा नहीं है करके। ऑल एमसीक्यूज आर मैनेजेबल और मैनेजेबल है, और आप 24 में से 20 मार्क यहाँ पे स्कोर आराम से कर सकते हैं। चलिए उसके बाद सेक्शन बी पे चलते हैं, और ये सेक्शन बी में टोटल आपके पास 6 क्वेश्चन है जो 15-15 मार्क के, उसमें से आपको क्या करना है, 4 क्वेश्चन है वो आपको अटेंड करने हैं, कोई भी 2 क्वेश्चन आप ऑप्शन में छोड़ सकते हैं, ठीक है। चलिए उसके बाद में एक जो क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन तो एज इट इज आपके कंपाइलर में दे रखा है set off and carry forward topic में।
Set off and carry forward topic है, उसमें एज इट इज दे रखा है सेक्शन 79 के रेफरेंस से ये क्वेश्चन है। और इस क्वेश्चन में वही है कि भैया जिस ईयर में कोई अगर मान लो क्लोजली हेल्ड कंपनी है तो जिस ईयर में लॉस इंकर करती है ना, उस ईयर में जितने शेयर होल्डर थे 51% सेम शेयर होल्डर होने चाहिए उस ईयर में जिस ईयर में उसको सेट ऑफ लिया जा रहा है। जिस ईयर में सेट ऑफ लिया जा रहा है उस ईयर में सेम होने चाहिए 51% शेयर होल्डर, अगर वो है तो ही वो सेट ऑफ लिया जा सकता है लॉसेस का। और ये सेक्शन लॉसेस के लिए एप्लीकेबल होती है, अनएब्सॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन के लिए नहीं। और ये same question is given in our compiler, आप अगर कंपाइलर में जाके देखेंगे तो सेम क्वेश्चन आपके कंपाइलर में दे रखा है करके, ठीक है। चलिए तो इस क्वेश्चन को मैं डिस्कस नहीं करूँगा because same question I think amount भी चेंज नहीं है, अमाउंट भी चेंज नहीं है। आप सेट ऑफ कैरी फॉरवर्ड वाले टॉपिक में ये क्वेश्चन देख सकते हैं and this question is of the 7 mark के लिए यहाँ पे सीएमए इंस्टीट्यूट ने पूछा है इस पेपर में। चलिए उसके बाद क्वेश्चन नंबर बी पे चलते हैं और क्वेश्चन नंबर बी बोलता है Shri Anuj is a ordinarily resident in India. इसका मतलब ये बंदा आर एंड ओ आर है, resident and ordinarily resident. Provide following detail of his income for the previous year relevant for the assessment year 23-24 के लिए उन्होंने डिटेल दी है। इनकम फ्रॉम इंडिया, इंडिया का इनकम 3,40,000 है। Income from country Z, Z का इनकम 2 लाख है और इन्वेस्टमेंट इन द पीपीएफ 10,000 है, तो इसका आप 80C में डिडक्शन ले सकते हैं पीपीएफ का। आगे क्या दे रखा है, further it is noted that India has a avoidance of double taxation agreement with the country Z. Country Z के साथ हमारा D T double A है, डबल टैक्सेशन अवॉइडेंस अग्रीमेंट है। And according to that agreement, income is taxable in the country in which it is earned and not in the other country. ये लोग बोलते हैं कि वो अग्रीमेंट में ये लिखा हुआ है कि भाई इनकम सिर्फ उसी कंट्री में टैक्सेबल होगी जिस कंट्री में वो इनकम कमाई जाती है। जिस कंट्री के आप रेजिडेंट हो उस दूसरी कंट्री में वो टैक्सेबल नहीं है, मतलब उस कंट्री में टैक्सेबल है जहाँ पे वो कमाई जाती है। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये जो आपकी इनकम है, इनकम फ्रॉम कंट्री जेड है, ये कंट्री जेड में ही टैक्सेबल होगी, इंडिया में टैक्सेबल नहीं होगी। कंट्री जेड में ही टैक्सेबल होगी, इंडिया में टैक्सेबल नहीं होगी। लेकिन आगे क्या दे रखा है, However, in the other country, such income can be included for the purpose of computation of tax rate. लेकिन उसको एक बार कंप्यूटेशन ऑफ टैक्स कैलकुलेट करते टाइम उसको इंक्लूड करना पड़ेगा, और कंप्यूटेशन ऑफ टैक्स कैलकुलेट करते टाइम इंक्लूड करना पड़ेगा, उसकी वजह से आपका स्लैब रेट बढ़ जाएगा करके, ठीक है। And foreign income has been tax in the country Z is 20% की रेट से वहाँ टैक्स भरा है, आपको इंडियन टैक्स पेबल निकालना है। तो एक बात बताओ, देखो ये वाली जो इनकम है ना, ये क्वेश्चन 91 सेक्शन का नहीं है, D T double A relief वाला 91 का नहीं है, ये सेक्शन 90 का है। जब D T double A है और D T double A बोलता है कि कोई भी इनकम जिस कंट्री में आप कमाते हो उसी कंट्री में टैक्सेबल होगी, दूसरी कंट्री में टैक्सेबल नहीं होगी। तो एक बात बताओ, ये जो इनकम 2 लाख की है ये बाहर ही टैक्सेबल होगी, इंडिया में टैक्सेबल नहीं होगी, बट इंडिया में टैक्स कैलकुलेट करते टाइम इसको इंक्लूड करना है।
टैक्स कैलकुलेट करते टाइम आप इंक्लूड कर दो, फिर उसका रिबेट ले लीजिए। अब आप कैसे करेंगे इसके लिए, तो आप एक काम करिए, पहले 340 और 2 लाख को इंक्लूड कर दीजिए, तो आपका हो गया 540 और माइनस दस हजार निकाल दीजिए तो 5,30,000 हो गया। अब 5,30,000 पे इंडिया में आप टैक्स निकाल दीजिए और टैक्स देखिए 5,30,000 पे कौन सी रेट से आता है, स्लैब रेट से आप टैक्स निकालेंगे। 2,50,000 तक कोई भी टैक्स नहीं, 2,50,000 से 5 लाख तक जो आपका है वो आपका 5%, 5 लाख से लेके और आपका 10 लाख तक जो रहेगा वो आपका क्या बोलते हैं 20%, बट यहाँ तो है ही नहीं 30,000 पे। और उसके बाद में आप उसका क्या कर देंगे, रिबेट ले लेंगे। क्या ले लेंगे आप, उसका रिबेट ले लेंगे। रिबेट कैसे लेंगे पता है कि जो इंडिया का एवरेज टैक्स रेट आया तो उसी टैक्स रेट पे आप मल्टीप्लाई कर दीजिए 2 लाख से, कि 2 लाख का प्रोपोर्शनेट टैक्स कितना आता है उतना आप इंडिया में रिबेट ले लीजिए, because उस पर इंडिया में टैक्स नहीं लगा रहे, क्योंकि पहले टैक्स लगाए बट वापस उस इनकम पे जितना टैक्स आता है वो लेस कर रहे हैं। तो यहाँ पे क्या होगा, इंडिया में ये टैक्सेबल इनकम नहीं है। तो इसका सॉल्यूशन अगर आप देखेंगे तो आपको बेटर अंडरस्टैंडिंग बैठेगी। तो ये यहाँ पे सॉल्यूशन अभी मैंने देखे, तो देखिए आप सॉल्यूशन पे चलेंगे तो 3,40,000 पहले लेंगे, कंट्री जेड का इनकम 2 लाख है उसको आप ऐड कर लीजिए 5,40,000, उसमें से 10,000 आप लेस कर दीजिए तो आपका 5,30,000 आया। अब 5,30,000 पे अगर आप टैक्स निकालेंगे तो 30,000 पे 20% की रेट से और प्लस 12,500, 18,500 आ गया, plus 4% health and education cess 19,240 आया। अब ये 19,240 जो आया है ये कितने पे आया है, 5,30,000 पे, तो 5,30,000 multiply by 100 it's comes to the I think it's a 3.63%। तो आप एक काम करिए ना, 2 लाख पे 3.63% जितना रहेगा वो आप लेस कर दीजिए, 7260 है, इतने का आपको रिबेट मिल जाएगा। कौन सी सेक्शन का, 90 का रिबेट, 90 का रिबेट मिल जाएगा, बाकी वाला जो है वो इंडिया में आपको टैक्स पे करना पड़ेगा करके, ठीक है। You got my point और not? Yes. तो चलिए उसके बाद में अपन आगे चलते हैं। और ये क्वेश्चन बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन था और ऐसा सिमिलर क्वेश्चन मैंने दे भी रखा है। जो ये वाला क्वेश्चन है ना, आप बोलोगे ये अनुज वाला क्वेश्चन कहाँ दे रखा है अपने कंपाइलर में, तो कंपाइलर में आपको पता रहेगा मैंने सीए इंस्टीट्यूट के कुछ पास्ट पेपर डाले हैं, सीए इंस्टीट्यूट के कुछ पास्ट पेपर डाले हैं लास्ट में, आपके कंपाइलर के लास्ट में, उसी में ये क्वेश्चन है, उसी में क्वेश्चन है। एक बात बताओ, question wise CA institute, CMA institute same है डीटी में। डीटी में क्वेश्चन वाइज आप देखोगे ये सीए इंस्टीट्यूट ने पूछा हुआ है पहले, ये सीए, ये सीएमए इंस्टीट्यूट ने भी पूछ लिया, यहाँ ये वाला क्वेश्चन पहले सीए इंस्टीट्यूट ने पूछा था, अब सीएमए इंस्टीट्यूट पूछ रही है करके, ठीक है। तो अल्टीमेटली दोनों सेम ही है, ज्यादा फर्क है नहीं। चलिए उसके बाद में क्वेश्चन नंबर 3 पे चलते हैं। Mr. Brown, a non-resident, made an application to the board for advance ruling on 12 July 2022 in relation to transaction proposed to be undertaken by him. On 10 July, 10 September 2022, he decided to withdraw the application. Suggest whether he can withdraw the application on 10 September 2022 or not. अब एक बात समझना, ये भी क्वेश्चन कंपाइलर में है कि अगर आप बोर्ड फॉर एडवांस रूलिंग के पास में जाते हो तो आप एप्लीकेशन को विड्रॉ कर सकते हो या नहीं। उसमें टाइम लिमिट होता है 30 डेज का।
आप 30 डेज के अंदर अंदर चाहे तो आप 30 डेज के अंदर अंदर आप विड्रॉ कर सकते हैं। 30 डेज के अंदर अंदर आप जो है वो एप्लीकेशन विड्रॉ कर सकते हैं, बट 30 डेज के क्या बाद में भी कर सकते हैं? आंसर इज यस। एक एम के जैन करके केस लॉ है और एम के जैन केस लॉ में ये बोला हुआ है कि अगर बार को लगता है तो वो 30 डेज के बाद में भी आपको अलाउ कर सकते हैं कि आप अपनी एप्लीकेशन है वो विड्रॉ करना चाहे तो आप कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए अब उसके बाद में तो ये वाला क्वेश्चन आपके 5 मार्क का है, बड़ा ही सिंपल सा क्वेश्चन है, कंपाइलर में भी दे रखा है और यहाँ पे आप देखोगे तो आपको समझ जाएगा। उसके बाद next question, compute the arm length price through the following information. मैं बताऊं ट्रांसफर प्राइसिंग तो भाई साहब भर भर के दे रखा है, भर भर के। 6 मार्क का उधर था एमसीक्यूज में, अब आप देखिए यहाँ 10 मार्क का क्वेश्चन है ये ट्रांसफर प्राइसिंग का, 10 मार्क का क्वेश्चन है जो ट्रांसफर प्राइसिंग से है और बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। देखिए क्या दे रखा है, Compute the arm length price through the following information. A Limited is a distributor of the IT product. A Limited जो है वो एक डिस्ट्रीब्यूटर है IT product का। A Limited purchased this product from its related party P Limited. P Limited एक रिलेटेड पार्टी है जो एसोसिएट एंटरप्राइज है, तो एसोसिएट एंटरप्राइज से ये क्या करता है, कुछ गुड्स है वो परचेज करता है। A Limited also trade in laptop manufacture by the X Limited. एक एक्स लिमिटेड कोई बाहर की पार्टी है जो आउटसाइडर है, उससे ये लोग क्या करते हैं, लैपटॉप खरीदते हैं। P Limited as well as X Limited would supply warranty replacement free of cost to the A Limited. दोनों ही वो रिप्लेसमेंट का वारंटी देती है। अदर डिटेल आपको दे रखी है और अदर डिटेल के बाद आपको ऐसा बोला ही नहीं कि करना क्या है, compute ultimately arm length price, सीधी सी बात है। सीएमए के इंस्टीट्यूट कभी-कभी क्वेश्चन बनाती है, पूरा देती नहीं का करना क्या है भाई, तो बता दो तो करना क्या है, आर्म लेंथ प्राइस निकालनी है, आर्म लेंथ प्राइस निकालनी है। अब एक बात बताइए, यहाँ पे ये पार्टी जो है ये अपनी एसोसिएट एंटरप्राइज है, तो एक बात बताओ, उससे जो हम खरीद रहे हैं ना ये माल, ये वाला प्राइस गलत है, ये जो 15,000 है ये गलत है क्योंकि ये चिटिंग वाला है, ये टेंटेड प्राइस है, ये आपका बायस प्राइस है, ये तुम्हारा टेंटेड प्राइस है, ये तुम्हारा बायस प्राइस है, तो ये वाला प्राइस है वो गलत है, ये वाला प्राइस जो है ये आपका गलत है, अपने को ये प्राइस सही निकालना है। तो पहले तो अपन क्या करते हैं, ये यहाँ पे देखिए आप क्या कर रहे हो, एसोसिएट एंटरप्राइज से खरीद रहे हो और आगे बेच रहे हो, तो यहाँ पे जो मेथड लगेगी that is called resale price method. आपको यहाँ पे जो मेथड लगेगी ना वो आपकी रीसेल प्राइस मेथड लगेगी। क्या लगेगी? रीसेल प्राइस मेथड लगेगी। तो हम एक काम करते हैं, रीसेल प्राइस मेथड है वो रीसेल प्राइस मेथड से अपन क्या करेंगे, आर्म लेंथ प्राइस निकालेंगे। बट रीसेल प्राइस मेथड से आर्म लेंथ प्राइस निकालने के लिए सबसे पहले हम क्या करते हैं कि भाई अपन ने आउटसाइडर को कितने में बेचा, तो सेल प्राइस हमारी 18,000 है, 18,000 में हमने आउटसाइडर को बेचा। अब मुझे एक बात बताइए कि भाई 18,000 में बेचा, हम कितना प्रॉफिट चार्ज करते हैं, तो हम देखेंगे कंपेरेबल ट्रांजैक्शन में कितना प्रॉफिट चार्ज कर रहे हैं। तो कंपेरेबल ट्रांजैक्शन हमारा ये वाला कंपेरेबल ट्रांजैक्शन है, ये दूसरा वाला जो है ये हमारा कंपेरेबल ट्रांजैक्शन है, ये दूसरा वाला कंपेरेबल ट्रांजैक्शन है। तो आप देखिए दूसरे वाले ट्रांजैक्शन में हम कितना प्रॉफिट चार्ज कर रहे हैं। तो मैं दूसरे वाले ट्रांजैक्शन में कितना प्रॉफिट चार्ज कर रहा हूं, तो मैं बताऊं 26,000 जो आउटसाइडर से खरीदा आउटसाइडर को बेचा, 26,000 माइनस 22,000 और माइनस कर दीजिए 700, तो आपके पास 3300 का प्रॉफिट है। और ये 3300 का प्रॉफिट अगर आप सेल पे निकालते हैं 26,000 पे, तो मैं बताऊं बाकी वाले 12.69% का आपको प्रॉफिट है। जो आपका रिलेटेड ट्रांजेक्शन, जो क्या बोलते हैं, जो आपका आउटसाइडर वाला ट्रांजैक्शन है उस पर 12.69% का आपका प्रॉफिट है। तो एक बात बताइए, यहाँ पे आपका 12.69% सेल पे प्रॉफिट है, तो आप जो एसोसिएट एंटरप्राइज से गुड्स खरीद के बेच रहे हो उस पे भी आपका जो प्रॉफिट मार्जिन है वो आपका 12.69% होना चाहिए। तो आप एक काम करिए ना, 18,000 पे अगर आप 12.69% प्रॉफिट लेते हैं तो इसका मतलब 2284 का आपका प्रॉफिट आना चाहिए। तो 2284 का प्रॉफिट आना चाहिए, तो 18,000 minus 2284 it's comes to the 15,716 रुपया, ये आपकी टोटल कॉस्ट आनी चाहिए, ये आपकी टोटल कॉस्ट आनी चाहिए। और इसमें से ऑलरेडी आपने 500 रुपए का खर्चा कर दिया ये वाला करके, ठीक है, तो इसका मतलब आपकी परचेज होनी चाहिए 15,216 रुपए के, आपकी परचेज होनी चाहिए 15,000 और 216 रुपए है, उतने से आपकी परचेज होनी चाहिए 15,216। आपने परचेज कितने पे की है? 15,000 पे की है, तो उल्टा आपने तो परचेज कम पे की है ना, तो परचेज कम पे की है, इसका मतलब आपने प्रॉफिट ज्यादा बताया। अगर आप आर्म लेंथ प्राइस लोगे तो यहां पे तो क्या होगा, इंडिया में प्रॉफिट कम हो जाएगा। अगर आप परचेज 15,216 पे रिकॉर्ड करोगे, अगर आप परचेज है वो 15,216 पे रिकॉर्ड करोगे, 15,216 पे रिकॉर्ड करोगे, तो इंडिया में प्रॉफिट उल्टा कम हो जाएगा। और इंडिया में जहां प्रॉफिट कम होता है वहां ट्रांसफर प्राइसिंग नहीं लगता, वहां पे आपका ट्रांसफर प्राइसिंग है वो ट्रांसफर प्राइसिंग आपका लगेगा ही नहीं। तो यहाँ पे आपका ट्रांसफर प्राइसिंग है वो आपका नहीं लगेगा इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में। 10 मार्क का क्वेश्चन था और ये भी आपके ट्रांसफर प्राइसिंग से तीसरा क्वेश्चन था। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 4 पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर अगर 4 की मैं बात करूं तो क्वेश्चन नंबर 4 का जो पहला पार्ट जो मुझे दिख रहा है सेक्शन 270 ए से दिख रहा है, ये आपके पेनल्टी टॉपिक में, और मैं बताऊं मैंने ये टॉपिक बहुत ही बढ़िया तरीके से कराया था और ऐसा ही सिमिलर क्वेश्चन मैंने आपको कराया था, ऐसा ही सिमिलर क्वेश्चन है वो मैंने आपको क्लास में कराया था, उसका बुक में कहीं दे नहीं रखा था, बट सिमिलर क्वेश्चन मैंने आपको ऐसा कराया था। इसमें क्या होता है ना कि अंडर रिपोर्टेड इनकम और मिस रिपोर्टेड इनकम जो रहती है उस पर आपका पेनल्टी लगता है। जो टैक्स आता है उस टैक्स का कितना परसेंट लेने का, जो भी टैक्स आता है उस टैक्स का आपको लेना पड़ता है कितना परसेंट, बोलो ना कितना परसेंट, 50% अगर अंडर रिपोर्टेड इनकम है और मिस रिपोर्टेड इनकम है तो 200% लेना पड़ेगा। तो एक बात बताइए, यहाँ रिटर्न इनकम जो है वो 80 लाख है और असेस्ड इनकम 120 और इस पे टैक्स निकाल के दे रखा है, देखो टैक्स निकाल के ही दे रखा है, बढ़िया चीज किया है उन्होंने। और बुक प्रॉफिट है इसमें भी बढ़ गया असेस्ड में, तो यहाँ पे बुक प्रॉफिट जो बढ़ा वो भी निकाल के दे रखा है, उसका भी टैक्स निकाल के दे रखा है। तो बड़ा सिंपल है, आपको क्या करना है इसमें सबसे पहली चीज, और ये 10 मार्क का क्वेश्चन है भाई, पता नहीं क्या 10 मार्क का तीन, तीन मिनट में हो जाए ये क्वेश्चन। अब इसमें करना क्या है, पेनल्टी कितनी लगेगी, तो आप एक काम करिए, ये जो दोनों टैक्स है इस टैक्स में से इस टैक्स को लेस कर दीजिए। तो इस टैक्स में से इस टैक्स को आपने लेस कर दिया, पहला तो ये ले लीजिए, फिर इस टैक्स में से इस टैक्स को लेस कर दीजिए, ये ले लीजिए। अब दोनों की टोटल कर दीजिए, उस पर या तो 50% पेनल्टी लगेगी या 200% पेनल्टी लगेगी।
मिस रिपोर्टेड इनकम है तो 200%, अंडर रिपोर्टेड इनकम है तो 50%, ये आपकी पेनल्टी लगेगी। तो आप टैक्स में से, अगर यहाँ टैक्स कैलकुलेट करने का बोला होता तब तो 10 मार्क डिजर्व करता है ये क्वेश्चन, बट अगर टैक्स ही जब दे रखा है तो ये डिजर्व नहीं करता 4 मार्क से ज्यादा करके, ठीक है। बट इन्होंने 10 मार्क के लिए पूछा है तो कोई बात नहीं, माए बाप करके आई से अपनी जो सीएमए इंस्टीट्यूट है वो जैसा बोल रही है वैसा अपन कर लेंगे, ठीक है। चलिए उसके बाद में हम आगे चलते हैं एक और क्वेश्चन, और ये क्वेश्चन जो दे रखा है, write the brief note on the secondary adjustment under section 92 C. एक बात बताओ, ये क्वेश्चन भी आपका ट्रांसफर प्राइसिंग से है, थियोरेटिकल क्वेश्चन पूछा है, सेकेंडरी एडजस्टमेंट। सेकेंडरी एडजस्टमेंट क्या होता है आपको पता है? प्राइमरी एडजस्टमेंट की वजह से अगर इंडिया में इनकम बढ़ जाती है, प्राइमरी एडजस्टमेंट की वजह से अगर इंडिया में जो इनकम है वो इनकम अगर बढ़ जाती है प्राइमरी एडजस्टमेंट में आर्म लेंथ प्राइस की वजह से, और अगर वो प्राइमरी एडजस्टमेंट 1 करोड़ से ज्यादा है तो आपको सेकेंडरी एडजस्टमेंट करना पड़ेगा। सेकेंडरी एडजस्टमेंट क्या होता है, जो भी पैसा है ना, अगर वो प्राइमरी एडजस्टमेंट 5 रीजन की वजह से हुआ है, या तो सुओ मोटो आपने किया है, या एओ के ऑर्डर की वजह से हुआ है, या अप्पा की वजह से हुआ है करके, या सेफ हार्बर रूल्स की वजह से हुआ है, या मैप की वजह से हुआ है, तो आपको सेकेंडरी एडजस्टमेंट करना पड़ेगा। वो प्राइमरी एडजस्टमेंट का पैसा वो इंडिया में रीपेट्रिएट करना पड़ेगा 90 डेज के अंदर अंदर। अगर आपने नहीं किया तो ये माना जाएगा आपने उसको लोन दिया है करके, ठीक है, और उस पर फिर इंटरेस्ट इनकम इंक्लूड होगी हर साल। और इंटरेस्ट कैसे लोगे, अगर वो denominated in the Indian currency है तो आप क्या करोगे, प्रीवियस ईयर के फर्स्ट अप्रैल को एसबीआई का 1 ईयर का lending rate plus 3.25%, और अगर मान लो वो फॉरेन करेंसी में है तो आप क्या करोगे, थर्टीएथ सितंबर का आप लिबोर लोगे, लाइबोर, और लाइबोर प्लस 3% करोगे, वो इंटरेस्ट की रेट आएगी। उसमें एक और ऑप्शन ये होता है कि आप एक काम करिए, लमसम टैक्स भर दीजिए, अठारह percent plus, uh, eighteen percent plus twelve percent plus four percent, it's comes to the 20.9664%, इतना टैक्स भर दीजिए तो फिर आपको सेकेंडरी एडजस्टमेंट करने की जरूरत नहीं। तो जो मैंने थियरी में दे रखा है वो एज इट इज आप यहाँ पे लिख के आपको आना है करके, ठीक है। तो वैसा आप लिख सकते हैं इस क्वेश्चन में, क्वेश्चन नंबर 4 की मैं बात कर रहा हूं। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 5 पे चलते हैं, और क्वेश्चन नंबर 5 बोलता है टैक्स प्लानिंग और टैक्स अवॉइडेंस में क्या फर्क है। तो ये थियोरेटिकल क्वेश्चन है, ये भी आपका 3 मार्क का क्वेश्चन है कि टैक्स प्लानिंग और टैक्स अवॉइडेंस में क्या फर्क है। तो टैक्स प्लानिंग क्या होता है कि जो लॉ मेकर्स का इंटेंशन है उसके अकॉर्डिंगली आप कर रहे हो, जैसे एटीसी ले रहे हो आप करके, ठीक है, एटीडी का डिडक्शन ले रहे हो, 30% का स्टैंड डिडक्शन ले रहे हो, 50,000 का सैलरी में डिडक्शन ले रहे हो, अगर आपका 5 लाख से कम इनकम है तो आप 87 ए का रिबेट ले रहे हो, that is the law makers का इंटेंशन। तो वो आपका जो होता है ना, that is called your tax planning. Tax avoidance क्या होता है कि लॉ के लूपहोल को आप यूज कर रहे हो, जो लॉ है उस लॉ के लूपहोल को आप यूज करते हो, लॉ के लूपहोल्स को आप यूज करते हो, that is called your tax avoidance करके, कि लॉ मेकर्स का ऐसा इंटेंशन नहीं था बट आप गलत कर रहे हो, that is called tax avoidance. उसके बाद में ये ब्लैक मनी से रिलेटेड एक सिंपल सा क्वेश्चन है, आप अगर इसका सॉल्यूशन देखोगे और ब्लैक मनी का आपको रिविजन लेक्चर यूट्यूब पे मिल जाएगा। आप यूट्यूब पे जाइए और यूट्यूब पे आप रिवीजन लेक्चर डालिए, ऐसा डालिए black money revision lecture by the CA Bhanwar Borana, आपको रिवीजन लेक्चर यूट्यूब पे मिल जाएगा। Just listen that revision lecture and notes is given in your compact only black money, तो आप वहां से आप देख सकते हैं करके, ठीक है। उसके बाद में एक और क्वेश्चन जो है, this question is also from the transfer pricing. भाई साहब ट्रांसफर प्राइसिंग तो भर भर के दे रखा है उन्होंने करके, ठीक है।
और देखिए ट्रांसफर प्राइसिंग का 8 मार्क का क्वेश्चन, ये क्वेश्चन क्या बोलता है ट्रांसफर प्राइसिंग का? ये क्वेश्चन बोलता है Megabyte INC of the France, France की कंपनी है, and R limited of India are associate enterprise. तो मेगाबाइट फ्रांस की कंपनी है, इंडिया की कंपनी है जिसका नाम है R limited. R limited import 3000 compressor of the air conditioner from the Megabyte INC at the 7500 per unit. 7500 में अपन उनसे खरीदते हैं, किससे? मेगाबाइट से कंप्रेसर खरीदते हैं इंडिया में। And this are sold to the Pleasure Cooling Solution Limited at a price of 11,000 per unit. Means आगे हम उसको 11,000 में बेच देते हैं। R Limited had also imported similar product from the Cold INC Poland and sold outsider at the gross profit margin of 20% on the sales. Means sales पे हम बाकी वालों को अगर मान लो अगर आउटसाइडर से खरीद के आउटसाइडर को बेचते हैं तो 20% सेल्स पे अपन क्या लेते हैं, प्रॉफिट लेते हैं। Megabyte INC offered a quantitative discount of the 1500 per unit. 1500 per unit है वो हमको क्वांटिटेटिव डिस्काउंट यहाँ पे मिलता है मेगाबाइट से करके, ठीक है। Cold INC could offer only 500 per unit as a quantitative discount. वो कोल्ड आईएनसी सिर्फ 500 ही क्वांटिटेटिव डिस्काउंट देती है, ये ज्यादा डिस्काउंट देती है, तो यहाँ पे भैया ज्यादा डिस्काउंट देती है तो फायदा हो जाएगा यहाँ पे करके, ठीक है। उसके बाद में the freight and custom duty paid for import from Cold INC Poland had a cost of 1200 per piece and in respect of purchase from Cold INC R Limited had to pay 200 only at a freight charges. तो यहाँ पे जब अपन आर लिमिटेड जो है वो आर लिमिटेड जब कोल्ड आईएनसी से खरीदती है तो उस पर्टिकुलर, एक सेकंड वापस मैं ये वाला सेंटेंस पढ़ रहा हूं, the freight and customs duty paid for import from the Cold INC Poland, Cold INC Poland 1200 per piece and in respect of purchase from Cold INC, यहाँ पे कुछ ना कुछ लाइन में दिक्कत है, हाँ एक सेकंड, हाँ yes there is a mistake. यहाँ पे आप जो है ना ये वाला जो कोल्ड आईएनसी जो लिखा हुआ है इसको आप काट के और यहाँ पे लास्ट वाली लाइन जो है यहाँ पे आपको लिखना चाहिए मेगाबाइट आईएनसी, ये आपका मेगाबाइट आईएनसी आएगा। Analyze the light of the related provision of income tax law and compare the amount of arm length price and total income of R Limited पे क्या फर्क पड़ेगा। तो देखो एक बात समझना, ये क्वेश्चन क्या है कि यहाँ पे इंडिया का एंटरप्राइज है जिसका नाम है आर लिमिटेड, और ये क्या कर रहा है, मेगाबाइट आईएनसी जो उसकी एसोसिएट एंटरप्राइज है उससे क्या कर रहा है, कंप्रेसर खरीद रहा है। और कंप्रेसर कितने में खरीद रहा है, साढ़े सात हजार रुपए में खरीद रहा है। और आगे कितने में बेच रहा है, ग्यारह हजार रुपए में बेच रहा है। साढ़े सात हजार में एसोसिएट से खरीदा, आगे ग्यारह हजार में उसको बेच रहा है। अब एक बात समझना, यही काम जब वो दूसरों से करता है तो उसमें ट्वेंटी परसेंट मार्जिन लेता है सेल्स पे, सेल्स पे उसको ट्वेंटी परसेंट मार्जिन मिलता ही है। और दोनों में कॉस्ट में भी फर्क है। कॉस्ट में क्या फर्क है कि यहाँ पे अपने को मेगाबाइट जो है वो क्वांटिटेटिव डिस्काउंट और ऑफर करती है क्योंकि अपन उससे ज्यादा ऑर्डर करते हैं, तो क्वांटिटेटिव डिस्काउंट है वो पंद्रह सौ रुपए ऑफर करती है, लेकिन ये दूसरी वाली जो कंपनी थी कोल्ड आईएनसी वो पांच सौ ही करती है, तो यहाँ हजार रुपया डिस्काउंट एक्स्ट्रा मिलना चाहिए इसमें।
दूसरी चीज एक और ये है कि भैया एक बात बताइए, जो फ्रेट एंड कस्टम ड्यूटी हम पे करते हैं जब कोल्ड आईएनसी से खरीदते हैं तो हम 1200 पे करते हैं, बट मेगा आईएनसी मेगा, अ, बाइट से खरीदेंगे तो सिर्फ हमको 200 रुपया ही पे करना पड़ता है। तो यहाँ पे जो है वो बेसिकली आपको आर्म लेंथ प्राइस निकालना है। तो यहाँ पे भी देखिए मेथड कौन सा लगेगा, रीसेल प्राइस मेथड। ऊपर भी एक क्वेश्चन रीसेल प्राइस मेथड का है और ये क्वेश्चन भी आपका रीसेल प्राइस मेथड से है, ये क्वेश्चन भी आपका रीसेल प्राइस मेथड से। और जब रीसेल प्राइस मेथड की क्वेश्चन आता है, देखो रीसेल प्राइस मेथड कब लगता है, जब आप एसोसिएट से खरीद के और बाहर नॉन एसोसिएट को बेच रहे हो। तो एसोसिएट से खरीद के नॉन एसोसिएट को बेच रहे हो तो आपने जो खरीदा 7500, ये तुम्हारा टेंटेड प्राइस है। टेंटेड प्राइस का मतलब ये वाली प्राइस है, ये बायस प्राइस है। आपको ये प्राइस निकालनी है कि परचेज प्राइस सही क्या होनी चाहिए थी। तो सही क्या होनी चाहिए तो, तो आप एक काम करिए, रीसेल प्राइस फॉलो करते टाइम सबसे पहले आप इसकी सेलिंग प्राइस ले लीजिए 11000। अब एक बात बताइए, अगर आप सिमिलर ट्रांजैक्शन जब करते हैं तो आपका जीपी मार्जिन कितना रहता है, 20% ऑन द सेल। तो 20% ऑन द सेल रहता है, तो आप मुझे बताइए 11000 multiply by 20% on sale, it's comes to the 2200। Minus कर दीजिए 11000 में से, तो 11000 माइनस 2200, it's comes to the 8800। ये मैं बताऊं आपकी टोटल कॉस्ट आनी चाहिए, ये टोटल कॉस्ट आनी चाहिए। अब एक और चीज समझना, यहाँ पे जो डिफरेंशियल खर्चे हैं उसको आप लेस कर दीजिए। अब एक बात बताओ, अपने को जो अपनी एसोसिएट एंटरप्राइज है वो डिस्काउंट भी देती है, वो कितना डिस्काउंट देती है, एक हजार रुपया एक्स्ट्रा डिस्काउंट देगी। तो जब एक हजार रुपया एक्स्ट्रा डिस्काउंट देगी तो उस डिस्काउंट का जो एडजस्टमेंट है वो आप कर लीजिए। तो एक हजार रुपया एक्स्ट्रा, एक्स्ट्रा डिस्काउंट आ गया, एज वेल एज द अपने को आठ सौ रुपए का सेविंग उसमें भी हो रहा है, तो वो भी अपनी कॉस्ट नहीं लगेगी क्योंकि फ्रेट का खर्चा है वो यहाँ पे कम लग रहा है करके, ठीक है। तो आठ सौ रुपए का वो भी आप एडजस्टमेंट कर लीजिए। अब आप देखिए कि आपके पास में अमाउंट कितना आता है। तो आप अगर मैं आपको सॉल्यूशन से बताना चाहूं तो देखिए सबसे पहली चीज तो यहाँ पे क्या है, सॉरी वो 800 नहीं, that is a 1000, because 1200 और 200 है ना, हाँ हाँ 1200 और 200, तो 1000 रुपए का फर्क है। तो आप क्या करेंगे, सबसे पहले 11000 रुपया जो है वो आपका क्या है, resale price method, resale price है। उसके बाद में आप क्या करिए, एडजस्टमेंट डिफरेंसेस के लिए दे दीजिए, नॉर्मल ग्रॉस प्रॉफिट मार्जिन है उसका ले लीजिए 20%। उसके बाद में जो इंक्रीमेंट दोनों के बीच में डिफरेंस थे उसके एडजस्टमेंट कर लीजिए, आर्म लेंथ प्राइस आपकी 6800 आ जाएगा। इतने में आपको परचेज होना चाहिए था। अब आपने परचेज कितने में किया, 7500 में किया, तो आपने अपनी कॉस्ट बढ़ाई है, मींस प्रॉफिट कम किया है, तो 7500 माइनस कर दीजिए 6800, it's comes to the 700 और मल्टीप्लाई बाय आपने 3000 यूनिट खरीदी है तो 21 लाख रुपया है वो आपके प्रॉफिट में जुड़ जाएगा। जो 21 लाख रुपए है वो 21 लाख रुपए आपके प्रॉफिट में इंक्लूड करना पड़ेगा, ऐड करना पड़ेगा। ऐसे इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन रहेगा। दिस वाज वन एडजस्ट में वन करेक्शन था, वो आप कर लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट पार्ट आता है that is point number six करके, ठीक है, क्वेश्चन नंबर सिक्स। अब क्वेश्चन नंबर सिक्स में देखो आईसीडीएस भी पूछा हुआ है। एक आधा ऐसा क्वेश्चन आएगा जिसमें आपको आईसीडीएस के बारे में पांच छह मार्क का पूछा जाएगा, आईसीडीएस थ्री के बारे में लिखिए। अब मैं एक बात, बात बताऊं ना, आईसीडीएस नॉर्मली बच्चे जो है फाइनल में भी छोड़ के जाते हैं। मैंने तो आपको कराया है बहुत अच्छे से आईसीडीएस, आप देखोगे तो आईसीडीएस टॉपिक अलग से मैंने दे रखा है अपनी बुक में, और I think topic number five रहेगा जो सेपरेटली मैंने पूरा आपको अलग से दे रखा है उस टॉपिक को, तो अगर आप वहां से करेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। बट आईसीडीएस बहुत सारे बच्चे हैं वो छोड़ के जाते हैं, तो आईसीडीएस वाला एक तो क्वेश्चन है। दूसरा क्वेश्चन क्या है, Smile Limited is a wholly owned subsidiary company of the Happy Limited. ये दोनों होल्डिंग सब्सिडरी कंपनी है। Smile Limited owns a plant A and plant B, depreciation rate 40% है। Depreciated value of the block 3 lakh rupees on the first April 2022 को। तो यहाँ पे जो स्माइल लिमिटेड है उसका ब्लॉक में ए और बी दो असेट है और उसकी ओपनिंग डब्ल्यूडीवी इस साल की 3 लाख रुपीस है। ओपनिंग डब्ल्यूडीवी इस साल की 3 लाख रुपीस है। Plant B was purchase and put to use on the 10 November 2020 को। 10 नवंबर 2020 मतलब दो साल पहले खरीदा था, जिसकी कॉस्ट 70,000 थी। प्लांट बी ट्रांसफर बाय, अब प्लांट बी ये ट्रांसफर हो रहा है Smile Limited to the Happy Limited on 14 December 2022 at a 20,000 rupees में ट्रांसफर हो रहा है। It is put to use by Happy Limited on the same date. Happy Limited owns plant C as on 1st April 2022. Depreciation का रेट 40% है, डेप्रिशिएटेड वैल्यू है वो 60,000 है। आपसे पूछा क्या है, Access the amount of depreciation in hands of Smile Limited and Happy Limited for the assessment year 23-24 in accordance with the related provision of the law. तो ये डेप्रिसिएशन से रिलेटेड क्वेश्चन है। अब एक बात बताओ, पहली चीज तो अपन क्या करेंगे, अगर मैं बात करूं इस कंपनी की, that is the Smile Limited, तो स्माइल लिमिटेड का ओपनिंग डब्ल्यूडीवी कितना है, 3 लाख रुपीस है। अब एक बात बताइए, 3 लाख रुपीस उसका ओपनिंग डब्ल्यूडीवी है, क्या इसने इस साल कोई असेट खरीदी है क्या? आंसर is no, इस साल उसने कोई भी असेट नहीं खरीदी स्माइल लिमिटेड ने। अब एक बात बताओ, स्माइल लिमिटेड ने इस साल कोई भी असेट नहीं खरीदी, तो उस पर्टिकुलर केस में क्या होगा, ये 3 लाख में से एक तो उसने असेट बेची है, जो प्लांट बी है वो बेच दिया, कितने में बेचा, 20,000 में, तो आप लेस कर दीजिए, तो 3 लाख में से 20,000 लेस कर देंगे तो बचेगा कितना, 2,80,000 बचेगा। तो 2,80,000 पे 40% की रेट से इनको डेप्रीशिएशन मिलेगा 1,12,000 का। तो 1,12,000 का डेप्रीशिएशन है वो इनको मिल जाएगा। तो आप क्या करेंगे, सीधी सी बात है, 3 लाख रुपीस है वो ओपनिंग डब्ल्यूडीवी है, उसमें से प्लांट बी बेच दिया 20,000 में, तो 280 बचा, उस पर 1,12,000 डेप्रीशिएशन, क्लोजिंग डब्ल्यूडीवी आ गया, ये स्माइल लिमिटेड का। अब एक बात बताओ, हैप्पी लिमिटेड क्या है, हैप्पी लिमिटेड ने असेट खरीदी 20,000 में, लेकिन क्या होता है ना, जब 100% होल्डिंग ने सब्सिडरी को ट्रांसफर किया है, सब्सिडरी ने होल्डिंग को ट्रांसफर किया, तो मैं बताऊं आपकी कॉस्ट क्या आती है, पता है, जो उसकी ओपनिंग डब्ल्यूडीवी थी वो एज it is आपकी कॉस्ट आ जाती है।
जो आपने खरीदा है उसमें नहीं आती, क्योंकि आप अगर देखोगे ना सेक्शन 43 वन की पीजीबीपी की मैं एक्सप्लेनेशन दे रखी है मैंने बहुत सारी, मैंने क्या लॉ मेकर ने दे रखी है एक्सप्लेनेशन 1 2 3, बहुत सारी एक्सप्लेनेशन, उसमें एक एक्सप्लेनेशन सिक्स ए होती, सिक्स ए होती है, सिक्स सेवन सेवन ए होती है। अब एक बात बताओ, वो एक्सप्लेनेशन में यही है कि अमलगमेशन डीमर्जर में असेट ट्रांसफर होती है या होल्डिंग सब्सिडरी को असेट ट्रांसफर होती है ना, तो जो लेता है जिसको असेट मिलती है उसके लिए एक्चुअल कॉस्ट क्या होती है, जो उसकी ओपनिंग डब्ल्यूडीवी है वो एज इट इज आपकी एक्चुअल कॉस्ट होगी। तो जो उसकी ओपनिंग डब्ल्यूडीवी निकालनी पड़ेगी। अब उसकी ओपनिंग डब्ल्यूडीवी कैसे निकालोगे, तो उसने वो असेट कब खरीदी थी, तो मैं बताऊं उसने 2020 में खरीदी थी वो असेट, और 2020 में कितने में खरीदी थी, 70,000 में खरीदी थी, तो आप 70,000 ले लीजिए। अब एक बात बताइए, उस ईयर का जो 2021 का डेप्रीशिएशन हाफ रेट से मिला होगा, क्योंकि 2020 में उसने खरीदी थी तो उस ईयर का डेप्रीशिएशन आपको हाफ रेट से मिला होगा, तो हाफ रेट से कितना मिला होगा, तो 70,000 माइनस 70,000 का आप 20% कर दीजिए, 14,000, 56,000, 2021 की ओपनिंग डब्ल्यूडीवी हो गई। अब 2021 का डेप्रीशिएशन वापस उस पर 40% मिला होगा तो आप लेस कर दीजिए, 33,600 आता है, 33,600। वो अब यहां पे इसकी क्या होगी, एक्चुअल कॉस्ट होगी। जो ये कंपनी है इसकी एक्चुअल कॉस्ट जो हैप्पी लिमिटेड है उसकी एक्चुअल कॉस्ट है वो 20,000 नहीं होगी, 33,600 होगी, उतने से ब्लॉक में ऐड कर दिया। अब उस पर 40% इस साल में आप डेप्रीशिएशन ले लीजिए। इस साल भी 40% नहीं ले पाएंगे क्योंकि हाफ रेट से लेंगे, क्योंकि जो खरीदा है वो दिसंबर में खरीदा है, और जब दिसंबर में खरीदा है तो हाफ रेट से आप डेप्रीशिएशन लेंगे, तो यहां पे आप हाफ रेट से डेप्रीशिएशन ले लेंगे। This is the question number 6 का आपका ए करके, ठीक है, और बी ऑलरेडी मैंने बता दिया। अब एक बात बताइए, आगे वाले क्वेश्चन है वो थोड़े आपको करने पड़ेंगे, मैं नहीं करा रहा। अब हर क्वेश्चन अगर मैं डिस्कस करने गया तो फिर आप करोगे क्या? मॉडल टेस्ट पेपर है वो आपके लिए है, मेरे लिए नहीं है करके, ठीक है। मॉडल टेस्ट पेपर है वो आपके लिए है, मेरे लिए नहीं है, या आपको करना पड़ेगा। ये वाला क्वेश्चन जो है ये भी ट्रांसफर प्राइसिंग से है, जो पहला क्वेश्चन है वो ट्रांसफर प्राइसिंग से, देखिए ट्रांसफर प्राइसिंग से कितना सारे क्वेश्चन ही क्वेश्चन है। उसके बाद ये वाला क्वेश्चन है, ये रेसिडेंशियल स्टेटस से रिलेटेड है, मींस मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ नॉन रेजिडेंट टैक्सेशन से रिलेटेड है, तो ये भी आप करेंगे, मैं नहीं करने वाला। उसके बाद में जो सेक्शन सी वाला है उसमें पहला क्वेश्चन, ये सिमिलर क्वेश्चन अपने कंपाइलर में दे रखा है D T double A topic में। This similar question is given in the D T double A topic, ये D T double A topic में दे रखा है, बट इसमें ना एक चीज का इनको ध्यान रखना चाहिए था, इनको ये बोलना चाहिए इग्नोर एएमटी, इन्होंने नहीं बोला है, बट इनको बोलना चाहिए था इग्नोर एएमटी, अल्ट नहीं, अब एएमटी लगेगा ही नहीं क्योंकि एडजस्टेड टोटल इनकम 20 लाख से ज्यादा नहीं होगी। हाँ ठीक है, चलो कोई बात नहीं, ठीक है, हाँ हाँ हाँ, बट है ना इनको है ना हर जगह एक चीज वो बोलनी चाहिए कि इग्नोर 115 बीएससी, सीए इंस्टीट्यूट बोलती है कि 115 बीएससी को इग्नोर करो, यहाँ पे 115 बीएससी को इग्नोर करने का बोला नहीं है, तो 115 बीएससी भी लग सकता है क्योंकि यहाँ पे लिखा हुआ है टैक्स लाइबिलिटी आपको निकालनी है 9, ये सेम क्वेश्चन अपने कंपाइलर में दे रखा है, सेम क्वेश्चन अपने कंपाइलर में ये दे रखा है करके, ठीक है। उसके बाद ये क्वेश्चन जो है ये मैट का क्वेश्चन है, पहले आप नॉर्मल प्रोविजन के हिसाब से टैक्स निकालिए, फिर आप मैट के हिसाब से टैक्स निकालिए, बुक प्रॉफिट निकालिए और उस पर आप टैक्स निकालिए, तो ये क्वेश्चन भी दे रखा है। So this is the आपका सेट नंबर वन। अब एक बात बताऊं मैं आपको, भले आप ओल्ड सिलेबस में हो 2016 या 2022, क्वेश्चंस वही है, क्वेश्चन वही है। हो सकता है इसमें जो क्वेश्चन अपन ने डिस्कस किए वो ओल्ड वालों के एग्जाम में आ जाए, और हो सकता है लाइक ओल्ड वाले में जो क्वेश्चन दे रखे हैं मॉडल टेस्ट पेपर में वो न्यू वालों के एग्जाम में आ जाए, तो ऐसा हो सकता है। तो आप ये मॉडल टेस्ट पेपर है वो आप सॉल्व करके जाएंगे। चलिए, this was the model test paper number one. अब अपन बात करते हैं मॉडल टेस्ट पेपर नंबर टू की करके, ठीक है। चलिए बात करते हैं अब सेट नंबर टू की। और सेट नंबर टू की अगर बात करें तो सीधा चलेंगे अपन एमसीक्यू पे, बाकी कैसे कैसे क्या आता है वो मैं बता चुका हूं। तो एमसीक्यू में सबसे पहला एमसीक्यू बोलता है GAAR provision shall not apply. GAAR provision कब नहीं लगेगा, गार प्रोविजन है वो कब नहीं लगेगा। एक बात बताओ, गार प्रोविजन कब लगता है? तो गार प्रोविजन तब लगता है जब दो चीजें सेटिस्फाइड होनी चाहिए। एक तो आपका कोई इम्परमिसिबल अवॉइडेंस अरेंजमेंट होना चाहिए और उसमें जो आपका जो टैक्स बेनिफिट है ना, वो टैक्स बेनिफिट आपका तीन करोड़ रुपए से ज्यादा होना चाहिए, तब गार लगता है। तो गार कब लगता है? इम्परमिसिबल अवॉइडेंस अरेंजमेंट होना चाहिए और उसमें जो टैक्स बेनिफिट हो रहा है, जितनी भी पार्टियां उस अरेंजमेंट में है उनको जो टोटल मिला के जो टैक्स बेनिफिट है वो थ्री करोड़ से ज्यादा है, तब वहां पे गार लगता है। तो कहां पे नहीं लगेगा? तो अगर मैं बोलूं कहां पे आपका जो गार है वो नहीं लगेगा, GAAR provision shall not apply. An arrangement where the tax benefit in the relevant assessment year arising in aggregate to all the parties to the arrangement does not exceed the sum of the 3 crore. तो थ्री करोड़ से ज्यादा नहीं है करके, ठीक है, तो वहां पे गार नहीं लगेगा, सीधी सी बात है करके, ठीक है। So A will be the right answer. उसके बाद में चलते हैं दूसरे पॉइंट पे, अनकंट्रोल्ड ट्रांजैक्शन मींस। एक बात बताइए, अनकंट्रोल्ड ट्रांजैक्शन किसको बोलते हैं? जो ट्रांजैक्शन अनरिलेटेड पार्टी के साथ में होता है। एक बात बताओ, अगर आप एसोसिएट एंटरप्राइज के साथ में जो ट्रांजैक्शन करते हो वो तो कंट्रोल ट्रांजैक्शन होता है। जो एसोसिएट एंटरप्राइज के साथ में ट्रांजैक्शन होता है उसको अपन कंट्रोल ट्रांजैक्शन बोलते हैं। तो अनकंट्रोल्ड ट्रांजैक्शन किसको बोलेंगे? Enterprise other than associate enterprise के साथ में जो ट्रांजैक्शन होता है that is called your uncontrolled transaction करके, ठीक है। चलिए उसके बाद में प्रोविजन ऑफ सेक्शन 92, 92 का मतलब होता है transfer pricing will apply only if the aggregate value of a specified domestic transaction entered into by the taxpayer during the year exceed a sum of the 20 crore rupees. तो ये तो पता है स्पेसिफाइड डोमेस्टिक ट्रांजैक्शन पे ट्रांसफर प्राइसिंग तभी लगता है जब वो स्पेसिफाइड डोमेस्टिक ट्रांजैक्शन है वो 20 करोड़ रुपए से ज्यादा का है, तब वहां पे ट्रांसफर प्राइसिंग लगता है, अदरवाइज ट्रांसफर प्राइसिंग नहीं लगता। उसके बाद in respect of the D T double A generally India कौन सा फॉलो करती है? तो ये आपको पता है, वो तीन लास्ट वाले टॉपिक मैंने दिए, tax treaty, model tax convention and तुम्हारा like tax convention, model tax, model tax convention, tax treaty and एक और बैप्स वाला टॉपिक। और उसमें एक जगह दे रखा है that is tax treaty वाले में कि इंडिया कौन सा मॉडल फॉलो करती है। इंडिया जो है ना वो यूएन मॉडल फॉलो करती है। We are a part of the UN, we are not a part of the OECD, we are part of the UN. तो अपन क्या करते हैं, यूएन मॉडल फॉलो करता है। तो इंडिया जनरली जो है वो यूएन मॉडल है वो फॉलो करता है। उसके बाद ICDS is applicable in case of income under the head. ICDS है वो पीजीबीपी अदर सोर्सेज की इनकम निकालने के लिए पीजीबीपी और अदर सोर्सेज की इनकम कैलकुलेशन में काम आता है, और वो भी बुक्स मेंटेन करने के लिए नहीं। There is no need to follow the ICDS for maintenance of books of account. Books of accounts आप अपने अकाउंट्स के हिसाब से मेंटेन करिए, सिर्फ आईसीडीएस है वो इनकम कंप्यूटेशन एंड डिस्क्लोजर के लिए यूज होता है। तो आईसीडीएस है वो पीजीबीपी का इनकम एंड अदर सोर्सेज का इनकम, तो यहाँ पे पीजीबीपी दे रखा है, अदर सोर्सेज तो नहीं दे रखा, so right answer is A. उसके बाद में countries that employ exp-, explicit policies designed to attract the international trade oriented activity by minimizing the tax and reducing and eliminating of the other restriction on the business operation is described है। एक बात बताइए, ऐसी कंट्री को क्या बोलते हैं जो कंट्री क्या करती है, इंटरनेशनल ट्रेड को प्रमोट करने के लिए अपने यहाँ पे लोगों को बुलाती है और बोलती है तुम बहुत कम टैक्स भरो या टैक्स भरो ही मत, या तो कम टैक्स भरो या टैक्स भरो ही मत। उस ऐसी कंट्रीज को टैक्स हेवन कंट्रीज बोलते हैं, जहाँ टैक्स का सुकून मिल जाता है, टैक्स हेवन कंट्रीज बोलते हैं, तो उसको अपन बोलते हैं टैक्स हेवन कंट्रीज करके। चलिए उसके बाद में Sakshita fertiliser private limited is a manufacturer, ये मैन्युफैक्चरर है किसके, फर्टिलाइजर के। A factory building has been constructed for the 40 lakh rupees and occupied on the 12th Feb 2020 को। Additional depreciation allowable for that factory building is including surcharge and cess. एक बात बताइए, बिल्डिंग पे तो एडिशनल डेप्रिसिएशन मिलता ही नहीं ना। एक बात बताइए, एडिशनल डेप्रिसिएशन सिर्फ किस पे मिलता है, प्लांट एंड मशीनरी पे मिलता है, उसमें भी न्यू होना चाहिए, सेकेंड हैंड नहीं होना चाहिए। जो ऑफिस में यूज होता है वो नहीं होना चाहिए, जो रेसिडेंशियल अकोमोडेशन में यूज होता है वो नहीं होना चाहिए। तो बेटा उनको छोड़ के बाकी वाली जो रहते प्लांट एंड मशीनरी, उस पर आपको एडिशनल डेप्रिसिएशन मिलता है। तो एडिशनल डेप्रिसिएशन यहाँ पे कुछ भी नहीं मिलेगा, सो this is a nil. उसके बाद में अपन चलते हैं पॉइंट नंबर 8 पे, और देखिए पॉइंट नंबर 8 क्या बोलता है। KLM is a company having international transaction of 7 crore rupees relating to purchase of raw material from its subsidiary company. Messrs BL INC USA and KLM is, uh, KLM is required to keep and maintain books of accounts and document, means 92D. जो ट्रांसफर प्राइसिंग, देखो एक बात बताओ, ट्रांसफर प्राइसिंग में कुछ डॉक्यूमेंटेशन रखने पड़ते हैं जिसको बोलते हैं लोकल फाइल करके, TP study report and all. तो वो एक बात बताओ कितने साल के लिए रखनी पड़ती है, 8 असेसमेंट ईयर के लिए रखना पड़ता है, 8 इयर्स के लिए आपको रखना पड़ेगा, तो 8 इयर्स तक आपको इसको रखना पड़ेगा। 8 years from the end of the relevant assessment year तक आपको वो डॉक्यूमेंटेशन बना के रखना पड़ता है। तो यहाँ पे A is the right answer. उसके बाद ABC and Company Limited are 15 lakh by way of transfer of carbon credit. The tax liability in respect of carbon credit, एक बात बताओ, कार्बन क्रेडिट को बेचते हो ना तो टैक्स आपको पता है 10% की रेट से लगता है, तो 10% की रेट से टैक्स लगता है। सेक्शन 115 BBG करके है शायद, राइट, 115 BBG करके एक सेक्शन है, उसमें बोला हुआ है कार्बन क्रेडिट, ये पहले ही टॉपिक में मैंने दे रखा है कि कार्बन क्रेडिट पॉइंट्स को अगर आप बेचोगे तो उस पर आपको 10% की रेट से टैक्स लगेगा। तो 10% की रेट से और प्लस आप क्या करेंगे उसमें हेल्थ एंड एजुकेशन सेस है वो आप ऐड कर देंगे, तो यहाँ पे 10% की रेट से टैक्स लगेगा 1,56,000 प्लस आप क्या करेंगे 1,50,000 प्लस 4% तो 1,56,000 है वो आपका आ जाएगा।
उसके बाद next point, when Mister Arun age 50 years का है, हैज बिजनेस लॉस ऑफ द 15 लाख, उसका बिजनेस का लॉस है 15 लाख का, एंड अनएक्सप्लेन कैश क्रेडिट है वो 20 लाख का है, टोटल टैक्स वो तो सिमिलर क्वेश्चन उसमें भी था, 20 लाख का जो है वो आपका कैश क्रेडिट है, तो सेक्शन 68 में 78% की रेट से टैक्स लग जाएगा, उसके सामने कोई भी लॉसेस वगैरह सेट ऑफ नहीं होता, तो 20 लाख का आप 78% करेंगे, it's comes to the 15 lakh rupee O, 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 unexplained cash credit बाबू 78% ना, हाँ 20 लाख का 78% 15 लाख 60,000 है, इतने का आपको टैक्स लग जाएगा करके, ठीक है। चलिए उसके बाद में अपन चलते हैं नेक्स्ट वाले पॉइंट पे। Vikas has advertisement on the Facebook, his, uh, business, uh, of coaching, he is required to pay the 20,000 in the previous year to the Facebook for the advertisement. एक बात बताओ, इक्वलाइजेशन लेवी तभी लगता है ना जब आप 1 लाख रुपए से ज्यादा का एडवर्टाइजमेंट देते हो। अगर 1 लाख रुपए से ज्यादा का एडवर्टाइजमेंट है तो ही इक्वलाइजेशन लेवी लगेगा, तो यहाँ पे कोई भी इक्वलाइजेशन लेवी है वो आपको डिडक्ट करने की जरूरत नहीं है, because that amount is not more than 1 lakh rupees. Next part, Kumar Industries is engaged in manufacturing of the leather product. ये लेदर प्रोडक्ट के मैन्युफैक्चरिंग में एंगेज्ड है, यहाँ पे लिखा हुआ है manufacturing business. It was set up in the backward area and became the eligible for the subsidy of 25% of the generator. Generator पे 25% सब्सिडी मिलेगी। To be used in the guest house. Guest house में वो जनरेटर यूज होने वाला है, तो गेस्ट हाउस में यूज होगा तो पहली चीज तो एडिशनल डेप्रिसिएशन नहीं मिलेगा। एडिशनल डेप्रिसिएशन जब फैक्ट्री वगैरह में यूज होता है तो मिलता है, अगर मान लो रेसिडेंशियल अकोमोडेशन गेस्ट हाउस वगैरह में यूज होता है वहां एडिशनल डेप्रिसिएशन नहीं मिलता। Acquired by the 12 lakh rupees on 15 December 2022, it received the subsidy in the March 2023. The amount of depreciation for the year applicable rate would be the, एक बात बताइए आपको डेप्रिसिएशन कितना मिलेगा? तो मैं बताऊं 12 लाख रुपीस का जनरेटर है, इसमें से आपका 25% आप लेस कर दीजिए तो आपका एक बात बताइए 3 लाख रुपीस आप लेस कर देंगे तो बचेगा कितना, 9 लाख रुपीस मिले बचेगा। अब 9 लाख रुपीस पे आपका 15% की रेट से, और वो भी 1/2 क्योंकि हाफ रेट से आपको डेप्रिसिएशन मिलेगा, तो इसका मतलब 9 लाख पे आप 15% मल्टीप्लाई बाय हाफ रेट से, तो multiply by 9 lakh multiply by 15% divide by 2, 67,500 इतने का आपको डेप्रिसिएशन मिल जाएगा। तो ये आपको 24 मार्क्स यहाँ से मिल जाते हैं, अगर आप ऐसा अच्छे से करके जाते हैं तो आपका काम बन जाता है। 12 क्वेश्चन हो गए, ठीक है। चलिए उसके बाद वाले जो क्वेश्चन है ना, मैं तो अभी और तो नहीं कराऊंगा करके, ठीक है, अभी तो आपको करना पड़ेगा, आप थोड़ा एफर्ट लगाइए यार, मेरे एफर्ट लगाने से नहीं होगा, मैं तो आपको हर चीज करा लूंगा, मेरे को तो सब आता है, अल्टीमेटली आपको आना चाहिए ना कि आपको आता है या नहीं आता, वो ध्यान रखना है। तो ये क्वेश्चन क्राउन का नॉन रेजिडेंट से रिलेटेड क्वेश्चन है कि उसकी ये ये इनकम है और ये इनकम पे उसका जो टैक्स है वो कैसे कैलकुलेट किया है, इसमें डिडक्शन का भी पार्ट आया है कि भैया डिडक्शन है वो कैसे कैलकुलेट किया है। तो ये क्वेश्चन जो है वो आप खुद देखेंगे करके, ठीक है, ये जो क्वेश्चन है आप खुद देखेंगे। एक में मैंने को लगा था कहीं गलती है, वो गलती कहाँ पे है मैं आपको बता देता हूँ। देखो इसके बाकी वाले क्वेश्चन आप करोगे, बाकी वाले क्वेश्चन आप करोगे, मैंने देखा है ऐसा कहीं पे भी कुछ भी ऐसा नहीं है कि जिसमें बहुत कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कुछ चीज़ें पूछी है। ट्रांसफर प्राइसिंग बहुत पूछा है, ये स्लम सेल भी पूछा है, ये जो क्वेश्चन है this is related to the slump sale. लोग बोलते हैं कैपिटल गेन नहीं आता हमारे सीएमए में, देख लो ये स्लम सेल है करके, ठीक है, ये स्लम सेल से रिलेटेड क्वेश्चन है। बाकी भाई साहब ट्रांसफर प्राइसिंग तो भर भर के पूछा है। पार्ट सी मस्त वाला है, इसमें पहला क्वेश्चन रहता है आपका डी टी डबल ए से रिलेटेड, ये डी टी डबल ए से रिलेटेड क्वेश्चन रहा, ये सिमिलर क्वेश्चन बुक में दे रखा है, और ये तुम्हारा मैट वाला क्वेश्चन रहा, ये तुम्हारा मैट वाला क्वेश्चन। तो यहाँ पे आप बोल सकते हो कि लास्ट क्वेश्चन जो है वो मैट और डी टी डबल ए से ही आएगा एग्जाम में भी, क्योंकि दो मॉडल टेस्ट पेपर दे रखे हैं, दोनों में उन्होंने ऐसा दिया तो एग्जाम में भी ऐसा ही रहने वाला है। चलिए तो ये आप करेंगे। मेरे को कहीं पे लगा था एक जगह गलती है, कुछ गलती क्या है मॉक टेस्ट पेपर के टू के सॉल्यूशन में, मैं देख रहा था जब तो मुझे गलती मिली थी, मैं बताता हूँ क्या गलती है। Let me check. Yes people, गलती उसमें नहीं है, गलती है 2016 का जो मॉडल टेस्ट पेपर आया है, मॉक टेस्ट पेपर, एमटीपी बोल सकते हो आप। Syllabus 2016 के लिए जो मॉक टेस्ट पेपर आया है सेट वन, उसमें गलती है। और कहाँ गलती है वो मैं बताऊं आपको, ठीक है। देखो पहले तो एमसीक्यूज है, एमसीक्यूज तो एकदम ही ईजी ईजी है। अब मतलब इतने ईजी एमसीक्यूज हो सकते हैं क्या? देखिए सबसे पहला, अब ये एमसीक्यूज मैं नहीं कराऊंगा, तुम करोगे। कोई ऐसा वाव वाला कहीं पे मुझे तो दिखा नहीं, तो तुम इजीली कर लोगे इसको, कोई दिक्कत नहीं है। जो गलती है वो मैं बता दूं तो एक तो ये है ना, ये क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टू का ए, और जो टू का ए जो क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन में गलती है, क्योंकि यहां पे देखिए नॉर्थ स्टार कंसल्टिंग लिमिटेड एक कंपनी दे रखा है और कंपनी का थर्टी फर्स्ट मार्च 2023 के हिसाब से उन्होंने इनकम दे रखा है, उस इनकम पे जो भी टैक्स आता है वो टैक्स दे रखा है, टीडीएस से कटा कितना वो दे रखा है, और आपको ये एडवांस टैक्स और इंटरेस्ट का क्वेश्चन है। अब एक बात बताइए, इन्होंने बोला है ट्रांसफर प्राइसिंग एप्लीकेबल नहीं है, तो ट्रांसफर प्राइसिंग एप्लीकेबल नहीं है तो कंपनी के लिए due date of return filing क्या होती है? तो कंपनी के लिए due date of return filing है थर्टी फर्स्ट अक्टूबर 2023 होगी। थर्टी फर्स्ट अक्टूबर 2023 क्योंकि उस कंपनी के लिए ड्यू डेट देखो वहां पे मैंने आपको थर्टी फर्स्ट अक्टूबर किस किस के लिए बोला था, एक तो कैप वालों के लिए, कैप का मतलब सी का मतलब कंपनी, ए का मतलब ऑडिट पार्टी और तीसरा partner of the firm and firm account are required to be audit, उनके लिए थर्टी फर्स्ट अक्टूबर होता है। तो रिटर्न फाइलिंग का ड्यू थर्टी फर्स्ट अक्टूबर 2023 है, लेकिन इन्होंने क्वेश्चन को पूरा सॉल्व किया है थर्टीएथ सितंबर 2023 से।
इस क्वेश्चन को जो सॉल्व किया है उसमें उन्होंने रिटर्न फाइलिंग का ड्यू डेट लिया है वो थर्टीएथ सितंबर 2023 लिया है, क्योंकि अगर आप थर्टी फर्स्ट अक्टूबर 2023 लोगे तो इस पर्टिकुलर केस में रिटर्न 15 अक्टूबर को फाइल हो गया, तो 234 ए का इंटरेस्ट वगैरह नहीं आएगा। बट आप सॉल्यूशन देखोगे तो यहाँ पे बेटा 234 ए का भी इंटरेस्ट आएगा। इन्होंने यहाँ ड्यू डेट लिया है थर्टीएथ सितंबर 2023, जो कि गलत है, क्योंकि इन्होंने पूरा क्वेश्चन, पुराना क्वेश्चन अपडेट किया, बट इन्होंने ये अमेंडमेंट नहीं किया कि यहाँ पे रिटर्न फाइलिंग का ड्यू डेट अब चेंज हो गया है और थर्टी फर्स्ट अक्टूबर होता है, ना कि thirtieth September. So this is one mistake, आप लोग ध्यान रखिए करते टाइम। उसके बाद में अगर एक और मिस्टेक की बात करूं, बाकी वाले क्वेश्चन तो सेम वही है जो अपन ने बुक में कहीं ना कहीं किए हुए हैं, जैसे भागीरथी लिमिटेड वाला, ये सेम अपना पीजीबीपी का क्वेश्चन है। पीजीबीपी में जो टोटल इनकम का क्वेश्चन है ना, वैसा ही है, इन्होंने one one five B double A को यहाँ पे फॉलो कराया है। चलिए अब मैं अगर बात करूं आपका, तो एक क्वेश्चन नंबर एक और जगह गलती है जो मैंने नोटिस की इसमें। क्वेश्चन नंबर फाइव में अगर आप आएंगे तो फाइव का फाइव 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 का ए बी, क्वेश्चन नंबर फाइव नहीं, क्वेश्चन नंबर सिक्स, सिक्स का बी में आइए, और सिक्स का जो बी वाला क्वेश्चन है उसमें कुछ ना कुछ गलती है। क्या गलती है मैं बताता हूं। देखिए यहां दे रखा है mister Bansal, a resident Indian है, एज 67 इयर्स है, मतलब सीनियर सिटीजन है, तो 67 इयर्स सीनियर सिटीजन है। Derive the following income during the previous year, 22-23 का उसका इनकम दे रखा है। Income from business in India two lakh fifty thousand है। कमीशन ग्रॉस मिला है कंपनी इन हांगकांग से, हांगकांग से इसको कमीशन मिला है थ्री लाख का, जिसपे उसका वहां टैक्स पे किया है उसने कितना, सिक्सटी थाउजेंड का। डिविडेंड मिला है from a company in Hong Kong, tax paid अठारह हजार और नाइन्टी थाउजेंड का डिविडेंड मिला। और interest on fixed deposit and saving account with the bank in India, India में जो सेविंग बैंक है और एफडी है उसका इंटरेस्ट है वो टू लाख है। आपसे बोला क्या है, India has no double taxation avoidance agreement with the Hong Kong. Compute the income tax payable by Mister Bansal for the assessment year तेईस चौबीस। आपको मिस्टर बंसल का कितना टैक्स आएगा वो आपको निकालना है। ये डी टी डबल ए का क्वेश्चन है। देखो डी टी डबल ए भर भर के आता है, ट्रांसफर प्राइसिंग भर भर के आता है करके, ठीक है। तो चलिए टीडीएस इतना नहीं दिखता, मैं बताऊं टीडीएस अपन ने कहीं देखा ही नहीं, अभी इतने सारे किए टीडीएस कहीं नहीं देखा। तो आप है ना टीडीएस टॉपिक को थोड़ा ऐसा आराम से एक बार देख के ऊपर ऊपर से चले जाओगे तो भी चल जाएगा, because TDS आप देखोगे कहीं पे इतना ज्यादा कोई डिटेल में कहीं पे पूछा नहीं है टीडीएस, ठीक है। बट टीडीएस सीए में तो मेन टॉपिक होता है कि टीडीएस से बारह मार्क आते हैं, यहाँ पे कहीं पे आपको दिखेगा नहीं इतना ज्यादा, तो आप टीडीएस ऊपर ऊपर से देख लोगे तो भी आपका काम बन जाएगा। चलिए अब ये बंसल वाला जो क्वेश्चन है ना, इसमें गलती कहाँ कहाँ पे, यहाँ पे दो तीन गलतियां हैं। पहली चीज तो आप एक बात बताइए, अपन क्या करेंगे, सीनियर सिटीजन है कोई फर्क नहीं पड़ता, इंडिया की इनकम ले लीजिए, फॉरेन की इनकम ले लीजिए, उसमें से आप ये जो इनकम है वो भी ले लीजिए, तो ये इंडिया की इनकम, ये दो फॉरेन की 390, ये भी इंडिया की इनकम। अब एक बात समझिए, पहली चीज जब आप इसका सॉल्यूशन देखने जाते हैं तो देखिए यहाँ पे इंडिया की बिजनेस की इनकम 250 है, कोई दिक्कत नहीं, फॉरेन की इनकम 3 लाख कमीशन है, और उसके बाद में आपका डिविडेंड है फॉरेन का ये वाला, उसके बाद में आपका टू लाख रुपीज है वो tax on like interest on the fixed deposit and saving bank, तो इसकी टोटल हो गई 840। ये आपकी आनी चाहिए ग्रॉस टोटल इनकम। अब बताइए 840 का ग्रॉस टोटल इनकम ही आएगा, 840 आएगा, two lakh fifty thousand plus three lakh plus ninety thousand plus two lakh, 840। अब एक बात समझना, एक तो क्या है ना कि ये एफडी का इंटरेस्ट और सेविंग बैंक का इंटरेस्ट है, इसके सामने आपको एटीटीटीबी का डिडक्शन मिलना चाहिए था, जो इसमें लिया नहीं है, लेना चाहिए एटीटीटीबी का डिडक्शन। तो आपका सॉल्यूशन कैसे होगा, आपकी जो ग्रॉस टोटल इनकम है वो आएगी 840, उसमें से आपने एटीटीटीबी का डिडक्शन है वो 50,000 आ जाएगा, तो उसके बाद में आपकी इनकम जो बचेगी that's comes to the seven lakh ninety thousand, ये आपकी रहेगी नेट टैक्सेबल इनकम। अब एक बात बताइए, नेट टैक्सेबल इनकम आपकी 790 रही। अब 790 पे आप टैक्स कैलकुलेट करेंगे तो टैक्स भी इन्होंने गलत खोटा खोटा कैलकुलेट कर रखा है सब करके, ठीक है, टैक्स भी इन्होंने गलत कैलकुलेट कर रखा है। तो पहली चीज तो आप टैक्स कैलकुलेट करेंगे तो टैक्स कैसे कैलकुलेट करेंगे, सीनियर सिटीजन है तो स्लैब रेट से जाएँगे, बट 3 लाख का बेसिक एग्जेम्पशन मिलेगा। अब यहाँ वन वन फाइव बी एस सी ले रहा है नहीं ले रहा, कहीं नहीं दे रखा है, इनको है ना एग्जाम में होप सो देना पड़ेगा, अगर नहीं देते तो आपको लिख के आना है कि we have assume that assessee not opted 115 BAC करके, ठीक है, या फिर दोनों से कैलकुलेट करके आओगे आप। तो 115 बीएसी अपन इग्नोर करेंगे, सीधी सी बात है। तो टैक्स कैलकुलेट करेंगे, थ्री, थ्री लाख तक कोई भी टैक्स नहीं लगेगा, तो 3 लाख तक कोई टैक्स नहीं लगेगा। 3 लाख से लेके 5 लाख 2 लाख होता है, उस पर 5% कितना 10,000 आएगा, तो 10,000 तो वो, और 790 minus 5 lakh multiply by 20% plus 10,000, तो आपका मैं बताऊँ 68,000 हुआ। तो टैक्स आपका 68,000 आ जाएगा, उसमें आप ऐड कर दीजिए health and education cess at the rate 4%, तो प्लस 4% कर देते हैं तो आपका टैक्स आ जाता है 70,720 रुपीज। 70,720 आपका टैक्स आया। अब आप इसमें से लेंगे क्या, रिबेट। अब आप देखेंगे इंडिया का एवरेज टैक्स रेट क्या है और फॉरेन का एवरेज टैक्स रेट क्या है। तो इंडिया का average tax rate 70,720 divide by seven lakh ninety thousand, तो इंडिया का average tax rate I think आ रहा है आपका कितना, 8.95%। तो 8.95% है वो इंडिया का एवरेज टैक्स रेट है, फॉरेन का आई थिंक 20% है। तो फॉरेन का जो है वो 20% है। आप 8.95% से रिबेट ले लीजिए, तो आपकी फॉरेन की इनकम कितनी है, 3,90,000 है। तो 3,90,000 का 8.95% की रेट से आप रिबेट ले लीजिए, 8.95% it's comes to the 34,905। तो आपके पास में नेट बचेगा 70,720 Thirty five thousand eight hundred and fifteen ये आपका नेट टैक्स पेबल आएगा। तो ये एक मिस्टेक और थी इसमें, तो आप देखोगे तो आपको समझ में आ जाएगा करिए, ठीक है। सो ये मैंने आज का आपका कितना एक घंटा सात मिनट आप लोगों के साथ बिताया, और ये एक घंटे में मैंने आपको बताया एक तो मॉडल टेस्ट पेपर 2022 Syllabus के हिसाब से, और इस पेपर में जो गलतियां थी वो मैंने आपको इंडिकेट की कि ये दो गलतियां जब मैं देख रहा था तो मुझे ये दो गलतियां देखने को मिली, तो आप ये ध्यान रखिएगा, ये दो गलतियां जो है वो एग्जाम में नहीं करनी है आपको, और एग्जाम में हो सकता है एज it is question आ जाए, तो वो गलती आपको नहीं करनी है, ठीक है। चलिए गाइस, बाकी अब एग्जाम से ज़्यादा टाइम तो बचा नहीं, वन मंथ बचा है। अगर मैं बात करूँ CMA Final वालों की तो वन मंथ बचा है, ये वन मंथ आप अपना हंड्रेड परसेंट दे दीजिए यार। और मैं बताऊँ ना, मतलब बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो सीएमए कर रहे हैं जॉब के साथ वगैरह, और सीएमए में काफ़ी स्कोप है। बहुत बार ऐसा आपको ऐसा थोड़ा लेफ्ट आउट फील होता होगा, नहीं नहीं यार सीएमए ज़्यादा है, सीएमए में कम है, नहीं है ऐसा। सीएमए में भी बहुत स्कोप है, मेरे बहुत सारे बच्चे हैं और रैंक भी सीएमए में बहुत ईजीली आ जाती है, थोड़ा सा एफर्ट लगाओ ना तो रैंक आ जाती है। बहुत सारे बच्चे हैं जिनकी रैंक थी, किसी की सिंगल डिजिट रैंक थी, एक रोहिणी करके है आपको पता रहेगा, उसकी ऑल इंडिया रैंक थ्री था, उसका ट्वेंटी सेवन लाख का पैकेज है पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन में। तो ऐसे बहुत सारे बच्चे हैं जिनके रैंक है नहीं है तो भी अच्छी खासी जॉब मिल जाती है मार्केट में। तो मोटिवेटेड रहना है, अच्छे से पढ़ाई करनी है और अच्छे से एग्जाम लिख के आना है। और आप देखोगे ना पेपर कोई ऐसा कोई ऐसा तोड़ पेपर नहीं आता कि ऐसा एकदम ही कुछ नया आ जाएगा, नहीं, जो अपन ने पढ़ा हुआ है वही चीज़ एग्जाम में आती है। बस वही है कि वो तीन घंटे जब आप एग्जाम हॉल में बैठे हो तो आप अपना कंट्रोल कितना अच्छे से रखते हो, आप अपने को मेंटली कितना अच्छे से फिट रख पाते हो, वो ज़्यादा ज़रूरी है। तो उस पर आप ध्यान दीजिए अच्छे से। बाकी मैंने सुपर थर्टी क्वेश्चंस निकाल रखे थे जो सीए फाइनल के लिए, वो ये सीएमए के लिए भी है, तो आप वो करके जाएंगे तो आपका काफ़ी कॉन्सेप्ट है वो क्लियर होगा, क्योंकि ट्रांस उसमें नॉन रेजिडेंट ट्रांसफर प्राइसिंग से रिलेटेड मैंने काफ़ी कॉन्सेप्ट लिए हैं। तो आप सुपर थर्टी क्वेश्चन जो मैंने सीए फाइनल के लिए थे वो के वो आप करके जाएंगे। उसके बाद में आप बोलोगे सर हम लास्ट डे पे क्या क्या पढ़ के जाए, तो लास्ट डे के लिए मैं आपको यही बोलूंगा कि देखिए मॉडल टेस्ट पेपर जो आपके हैं ना उनमें जो टॉपिक्स कवर हो रहे हैं वो आप ज़्यादा फोकस के साथ में पढ़ के जाइए। ट्रांसफर प्राइसिंग और डी टी डबल ए और नॉन रेजिडेंट टैक्सेशन में इतना ज़्यादा नहीं पूछा जाता, नॉन रेजिडेंट टैक्सेशन से जैसे इसमें तो नहीं है इतना, पर तो भी आप ढंग से उसको करके जाइए। इक्वलाइजेशन लेवी को करके जाइए, बाहर से एक छोटा सा क्वेश्चन आ सकता है, इंटरनेशनल टैक्सेशन का वो वाला पार्ट आप अच्छे से करके जाएंगे। और फिर जो डी टी वाला पार्ट है उसमें मैट है, एएमटी है करके, ठीक है। उसके बाद जो एस सी जेड वाला टॉपिक है वो है, स्लम सेल है, अमलगमेशन डीमर्जर है, सेट ऑफ कैरी फॉरवर्ड है, पेनल्टी वाला है, ये जो टॉपिक्स है वो आप अच्छे से करके जाएंगे। एक बार T D S T C S इतना अच्छे से नहीं भी करेंगे, ऊपर ऊपर से भी एक बार करेंगे तो आपका काम बन जाएगा करके, ठीक है। और ऐसे भी अपने पास बहुत सारे ऑप्शन में भी तो मिलते हैं कि दो क्वेश्चन अपने को ऑप्शन में छोड़ने हैं तो अपन ऑप्शन में छोड़ के आ जाएंगे। अगर ऐसा कुछ आ भी गया तो टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, ठीक है। चलो thanks a lot people, that's enough. और पीजीबीपी के लिए मैंने ना सुपर थर्टी में जो क्वेश्चन नंबर वन कराया ना वो कर लोगे ना आपका काम बन जाएगा।
पीजीबीपी के लिए आपको इतना एफर्ट लगाने की जरूरत नहीं कि आप 60 क्वेश्चन करो। आप जो सुपर 30 में क्वेश्चन नंबर 1 है, that is master question, question number 1, question number 2, question number 3, अगर वो तीन क्वेश्चन करोगे ना तो आपका one one five B double A, one one five B A B और उसके साथ साथ में पूरा पीजीबीपी है वो आपका सॉल्व हो जाएगा। ठीक है, चलिए आज के लिए इतना बहुत है, मिलेंगे सीएमए बनने के बाद में। तो आपका आप टारगेट रहेगा, मोटिवेशन रहेगा कि अपन मिलने वाले हैं आपके सीएमए के रिजल्ट के बाद में। Thanks a lot people, that's enough for today from my side.